शिमारू से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब आप के बेल आइकन को प्रेस करें लो बॉला भी दो हजार रुपए शांती देवी रहीम भाई इनकी तीर हजार रुपए दीजिए इनकी बेटे की शादी के लिए लो माई भकवान करें प्रेंबाबू सदा बने रहे मुझे विद्वा का कल्यान हो गया हाजी साथ रहीम भाई इनके मदर्से के लिए इन्हें दस हजार रुपी दीजिए जी बेहतर लिजे जनाब शुक्रिया अल्ला सलामत रखे प्रेंबाबू के आमीन फरिष्टा है फरिष्टा म मुंशी जी आज उनके दीदार नहीं होंगे क्या क्यों लिजे मालिक आगये आपके लिस्ट के मुताबिक सिर्फ छे लोग बाकी है मेवालाल जी साइब इनके मकान की मरमत के लिए इन्हें चार हजार रुपी दीजिए मलिक आप खुद ही दे दीजिए अपने हाथों से भगवान आपको और तरक्की दे आप महान है हम गरीबों पे आपकी च्छाओं सदा बनी रहे हमारे घराने पर बस यही कृपा बनी रहे भगवान गरीबों की दुआएं मिलती रहे तेरा लाक लाक शुकर है सब कुछ दि तो हीरे जैसे बेटे एक सुशील बेटी माँ बाबुजी कहा है आप लोग जल्दी आए प्लीज क्या बात है बेटी मेरी विजब यस दिना बात सबसे अच्छी कवीता के लिए उजाला विकली का वार्शिक पुरसकार उन्हें मिला है अच्छा है देखिए बाबुजी व हमारा उसे बच्छपन में इन कंदों पर हमने बहुत सवारी करवाई है अच्छा चुक चुक जीओ मेरे लाल बड़े भाई की च्छाओं तले तुम भी पुना वे पढ़ रहे हो बेटे वो इतना नाम कमाने लगा है तुम भी कुछ करके दिखाओ अभी करके दिखाता हू किरी नहीं सकता शर्ट जीत कर बताऊंगा लगा अ श्रु आपढ़ा ने किया आप बार निकल आप आप जो कि अपार पर लाने की तुमने जुरुत कैसे कि मैंने तो सिर्फ सवारी की है जुर्ण तो इस घदे ने कि है यहां पर कोई घदी रह थी क्या? शट अप यू रासकल! ए ए रासकल रासकल नहीं बोला? रासकल रासकल नहीं बोला? मैं एक शरीक बरका लड़का हूँ. वो तो मैंने एक शर्ट लगाई थी और शर्ट जितने के लिए माई इस घदे पर बैड़ गया. और तुम घदियों को, मेरा मतलब है कि तुम लड़कियों को मेरी तरफ से गवाई देनी पड़ेगी, कि माया इस घदे पर से गिरा नहीं, वरना मेरे दोस्त मानेंगी नहीं, समझी न? हम भी नहीं मानेंगे, अब तो सबक सिखाने के बाद ही जाने देंगे. इस देश की पुरानी परंपरा है, girls, कि घदे सवार का मुग काला करके जुलूस निकाला जाता है. इस सूर्मा के लिए मैं अभी कालिक लेकर आती हूँ. अभे ओए घदे, जनान खाने से मुग काला करवा के निकलवाएगा क्या, मर्द होनी की कुछ तो हन रख. चल रवी, आज तेरी बसंती यही है, हट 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 आज तो बच कया वह बदमाश, फिर कहीं देखे ये देख, कॉले स्टूडेंट है लाली ते इसका अइडेंटिटी कार गिर गया, Ferguson College, रवी वर्मा, वा, यह आसमान को लात मार रहे है भाहीया जाए गरदन मोटी कर रहे हैं चौप इसा लोगने जैसे कोई झील काविता त्यार कर रहे हैं अरे डिस्टब मत पर पाजी कॉंवें भूट दबह other मार्म थे सब्णिसर खॉना के है और भूश्ज जी विजय सिंग पहलवान यहीं रहते हैं क्या विजय सिंग पहलवान या विजय वर्मा जी नहीं पहलवान मैं बंबय के उजाला वीकली से उनका इंट्रिव्यू लेने आई हूँ बंबय उजाला विजय वह है क्या आफ है वह है वही है वही है विजिए सींग पहलवान मत कये आख ओ PER इनका बदन कुछ खास नहीं लगता कालेनों ने हिंद केसरी की गदा कैसे जीत ली वो कहा कि चोर बदन है ना चोर बदन डंगल से पहले चार दन पहले नहीं कि बदन फुल कर कुपपा ओ जाता है अच्छा यह दंगल में तो लोग उनका वो कुपपा बदन देखते होंगे म मैं इनके इस चोर बदन का फोटो ले सकती हूं फ्लीज हां तो बड़ी चुपके से और फटा फट ले लीजे फोटोग्राफ और उसके बाद इंटर्व्य जाला कैसे है मगर जरा हलके से क्योंकि आदमी जरा भड़कू है आई हलके से ही आदमी भड़कू है कि अब अब आप यह फोटो लेना था मुझे चोर बदन हाँ क्या है कि आपका कुपा बदन तो सभी देखते हैं अब मैं आपका चोर बदन दिखाऊंगी दुन्या को यह घर में घुसते ही क्या अंडिशन बोलने लगी कौने तुम मैं उजाला वीकली से आपका इंटर्व आपके दूसरे तस्वीर भी खीच दूगी ठीक है ना लेकिन आप यह इंटर्व्यू मत रोकिये प्लीज आए तर्शिव लाइए मैंने कहा था ना मेरे भईया ऐसे मुड़े बठी नहीं आप सोफे बठी थैंक यू पूछे जो पूछना है हां मेरा पहला सवाल आपको बदन बनाने का शौक कब से है मतलब के सवाल पूछे आप मेरे बदन के बीचे क्यों बढ़ी है वो क्या है वही है कि तुम्हारा चोर बदन इन्होंने खुला देख लिया है ना अब तो तुम्हारे बदन से इन्हें मतलब है रे मार खाएगा अगर आगे बोला तो अपनी बगाज बंकर जाएगा मैं मैं चला जाओगा यहां से मगर तूमा के लिए पड़ जाओगे सोच देखिए यही बैतर रहेगा प्लीज इफ यू डोन माइड आप खाम खाम बीच में डिस्टर्ब कर रहे हैं आप यहासे जाए न गुनगुनाने के अलावा आपने कुछ दाव पेज भी तो इस्तमाल किये होंगे ना किसे दाव पेज मैं क्या जानू यह तो आप ही बता सकते हैं देखी देवी जी इस फन के सिर्फ दो यह दाव पेज है एक तो सोच ना दूसरा गुनगुना ना ताजुब है सिर्फ जी लो लड्डू खाओ कादी खुशी वासते हैं और कल मैने हिंद के सीदा गदा जित्या ना मुवार्गावी मुवार्गावी पुत्र तुमी लड्डू खांदा आजा पापा जी गल किया गी है कि मेरे टेडे ची पीड आगी इस चमक दी प्रावलम है आना लो खोश वा अहांा बुट तुम जोट का रहों अब अभी नहीं का था कि तुम ही हो विजे सिंग नहीं में इसने कह देता तैने मान लेता अकल नहीं तेरे में आपल आप लगता हूंग तो जा मैने ना तैने नो इंटरवीव चंट रवीव पलीज रूछ जाए ला प्लीस रूख आप भी कोई इंट्रिवी लेने आईए जी नहीं खबर लेने किसकी आपके छोटे बाई रवी की आपके साथ क्या गुल खिलाया उसने हमारे गर्ल्स होस्टल में गदे पे सवार होकर चलाया लोटके तो आए ज़रा पूरी तरह खबर लूँगा उसकी अच्छा तो ये हैं दुनिया के मश्यूर हीरे आबनूर टाइमंड जी हाप प्रेम बाबू ये हीरे कभी शाह इरान के पास थे अब हमारे आका शेक जुमेरा की मिलकियत हैं प्रेम बाबू आप खासुल खास जोहरी है कारी करी का तारिफ अबर मुलक तक पहुंचा ये तो आपके लिए मैंने कुछ खास डिजाइन्स चुने हैं देख लीजिए प्रेम बाबू ये दस करोड के हिरे हैं दुनिया भर के गैंक्स्रेस की नजर इन पर है आप फिकर मत कीजिए अपनी दुकान तक पहुंचाने के लिए आर्म गार्ट साथ लाया हुमें एट्सकूड जुमेरा के शेख ने हमारा डिजाइन पसंद कर लिया मुंशी जी मैंने उनको जबान दी है कि आप नूर डायमंड का हार एक मेहने में तयार हो जाएगा अजी तीन हफ़ते में होगा मालिक आपकी जबान खाली ने जाने देगा इससे होगा शेट जी हवालदार पुछते रुके या जाए बस एक मिनिट मैं खुद आता हूं धन्यवाद देने के लिए जी पुछ तिजोरी की दूसरी चाबी बनवाली है शेट जी शाबश मुझ्शी जी शाबश ये ली जिए 50,000 रुपए पेश की बाकी के साड़े 7 लाक रुपए आब नूर हीरे हाथ लगने के बाद लेकिन सिज़ी कहीं मेरे हातों में हत कड़े न लग जाएं डरो मत मुझ्शी जी डरो मत ऐसी चाल चलूँगा ऐसी चाल चलूगा कि चोरी का इसाम तुम्हारे प्रेम बाबू पर ही लगेगा उस धर्मात्मा के बच्चे से मुझे पुराना हिसाब चुकाना है थोड़ा धरंदा सेट काओ दुर्लबाय दुर्लब क्या इतनी जल्दी ऊपर चलेगे क्या जी नहीं नीचे हूँ आपके सदकार के लिए अरे कम्रक्ष बल बजाई होती है आते ही गला फाड़ना शुरू करती है आदत है अपना गला फाड़ते हैं दूसरों की तुम्हारे साथ यह जोकर कोन है काम का आदमी है काम का दुबई से आरे है काम का आदमी दुबई से ही आता है हां तो चलो उस कमरे में आओ चल इधर देख सेट वाह सेट सोने का भाव बढ़ गया है अब की बार हर दस गराम पे डेट सो और उगलने पड़ेंगे देखो जरलब तुम्हारा मेरे लेंदेन बहुत पराना है चूना मत लगाओ चूना तो तुम लगाते हो सेट नाम के हो धरम के दास और करम के पूरे शैतान ओ खामोश दाम बाद में तैकर लेंगे पहले मेरी बात कान खूल कर सुनो इंडिया में आप नूर डायमंड्स का सौधा करना बड़ा मुश्किल होगा और खतरनाक भी आप नूर ही रहे? वो तो इस दुनिया में हतोड़ा है सेट हतोड़ा? तुमने कहां से लपक लिये? वो सब छोड़ो समझो कि मेरे कभजे में आ चुके हैं अब फॉरण में उनके लिए कोई ग्राग डूंड़ो फिकर लाट सेट उन हीरों को मैं पार लगा दूँगा नजर तो उठाओ बेटी हम तुम्हारे लिए कलकत्ते से आए हैं एक नजर देख तुलो हमारे बेटे को तुम्हारे माता पिता ने तो हमारे अजीद को पसंद कर ही लिया है मगर इसकी जिद है कि तुम भी पसंद कर लो फिर सगाई होगी इंगलियाज में जो पढ़ा है अगर इन लोगों की जिद है बेटी तो बता भी दो हमारी पसंद तुम्हें ठीक लगी न फिर तो प्रेम भाबू बात पकी न ठीक है लेकिन शादी गर्मियों में होगी जब इसके दोनों भाई पूने कॉलेज से लौट आएंगे अगर सगाई तो आज ही हो जाए समधी साब तो एंगेश्मेंट रिंग पहना दू आपकी बेटी को अगर बेटी देनी है तो तुम्हारा मन तो रखना ही पड़ेगा बेटी पहना दो कम से कम साथ जन्मों की एड़वांस बुकिंग है यह अबे यही है वो लड़की गर्स होसल में रहती है सेट धरमदास की बेटी ललिता अज यही है डाल दो इसे गाड़ी के अंदर चुड़ो मुझे rades भूर यहीरेस तर रहन परे द यूरी के व Nämm प 담ल! फढ़ स्नुबसे चेस हाल शरो किया गुम्हारा मकी है बढा़ से हैसे है ह مث Lap Olá medi क...? चाह Ε. परक्रिख initiative रावन! याँ! यंडी पुडा, कुच्छी पुडा, नार गुंड, यंडवा, यंडपो, यंडगो! रावन, तुम्हारा अमृत कुंड कहा है? यहाँ? गुदी गुदी! आओ पपिता, मेरा मतलबे लालिता! आओ! नौ किक! And now, turn around and jump and down and kick and side and start fire! यहाँ! जू पपिए, जोड़ी पाय गई? नहीं पायी, ले तपी राएल है! एच! काचीखनी पुर्गी भुगंदी यह मागे लागला इसका? काच्या, नाराइक, बिश्याँ! यहाँ! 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 कीरे मदान, खुप चिलकोनी होच्ची! होच्ची ना? यहाँ! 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 आओ! बेसराम तद्दान! आसु करेचे! आसु आमामा कैपरे डांस करेचे! सरम ना त्यार दीके! भर! भर! लाला मुलीचा मागे! तुलो सांगित लो था ना, तुलो सांगित लो! उस दिन तो रासकल कहा था, आज कौन सा टैटल देला है? रैंबो, आपने बचा लिया? वरना वो गुंडे मुझे किड्नाप करकी ही छोड़ते! अगर मैं आप जैसे लड़की को किड्नाप करूँ, तो साथ चन्नों तक नहीं छोड़ूँगा! मजाग छोड़िये! समझ में नहीं आता मैं, मैं किस तर आपका शुक्रिया आदा करूँ? शुक्रिया पेमेंट का है एक चटपटा सा तरीका मेरे पास, मगर बाद में बताऊँगा! पिलाल आपके चैरे पर जुल्फे बिखरी हुई है, और सड़क पर किताब है! आप इने समेटी, मैं उने समेटता हूँ! अच्चा, किस एंड टेल? यह लीजिए, एक और किताब थी? कौन सी? इंग्लिश नाम कहीं भी नजर नहीं आती, आखिर कहाँ चली गई? हाँ, खोब आतने मैं ढून लूँगा, बस नाम बता दीजिए मुझे एक बार उस किताब का मेरी सहली ने दी थी, पढ़ने के लिए आजी पता तो लगे कि आजकल की लड़किया कौन सा सबब पढ़ रही है, थोड़ा बहुत आपके साथ हम भी सीख लेंगे, बस नाम बता दीजिए मुझे किताब का नाम इस वक्त मुझे याद नहीं आ रहा याद तो है मगर आप बताना नहीं चाहती, टेल, टेल, टेल मेरे मतलब है के बताईए उसका नाम पहले आप बताईए, आपने वो किताब चुपके से उड़ा तो नहीं ली अजी मेम साब, उड़ाना है तो आपका दिल उड़ाऊंगा वो भी चुपके से नहीं, दिन दहारे किस करके का चली मेम साब, इस दिल की तस्कीन नहीं हुई, शुक्रिया पेमेंट बाकी है अभी तिंग तिंग तंग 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 किस एं तव सन त ला़ ला ला ला़ किस एं को छोड आमय मेर हम झाल चोड चोड द वीwasser तो रहो हम जो स alignment किसम Wanna किसम चूसिए टेलवा तुम उसारे जडिए जडेशन लड़की है या दिखडी हुई तूगाड़ी है गारी घीक ठादी है दराइबर अनारी है ओ लड़की है या बिखड़ी हुली तू गाड़ी है गाड़ी घीक ठाप है दराइवर अनारी है लंबर प्लेक पे लगा ले तू एल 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 किस है किस है किस है किस है किस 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 है किस है तूल ओल ग 양 find किस है अधितन त glorious paid वर्जाला एार। ही हाrivGट connected by cdp ङा worries легко ऊत्तром कि ऑे ज 막ना क्या तेरे पास मेरे प्यार का ओल है जर जर दिवाने, मेरा दिल अनमोल है price nevermind, price nevermind I will buy you, sell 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 kiss and la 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 होगी बद नाम तुए इलसाम लेके तूब जाओंगा मैं कहीं तेरा नाम लेके होगी बद नाम को ये इलसाम लेके तूब जाओंगा मैं कहीं तेरा नाम लेके वोगी बद नाम को आँ खुवा ये लेन, वेल, वेल मारू छलाम येस, येस, येस solu स się कंद। इस वां इस पिंग इब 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 ι आपका हार शेक साब दस दिन से तयार पड़ा है मुला इज़ा हो कारीगरी तसल्ली कर लीजिए आपके आबनूर डाइमंड्स है हमको फरेट देता है ये इदाय में सो नकली है ये नामंकिन है हार तीजोर में बंद करने से पहले मैंने खुद चेक किया था ये असली है नकली है आप कहते हैं किसी ने असली हार चुराकर नकली हार आपकी तीजोरी में रख दिया हूबहू इसी डिजैन का हार उसने कैसे बनवाया आपने ये डिजैन किसी को दिखाया था सिर्फ अपने कारीगरों को दिखाया था उसके बाद कारीगरों ने यहार तयार किया असली हीरे आपने खुछ चेक किये और अपने हाथों तीजोरी में रख दिया जी हाँ उस तीजोरी पर दो ताले हैं एक चावी वाला, एक नमबर वाला जी हाँ चावी दी थी किसी कारीगर को नहीं नमबर वताये था किसी को किसी को भी नहीं तोनों ताले तोड़े भी नहीं गए तो क्या जादूमंतर से Kिसी ने वहार उडा लिया कुछ समझ में नहीं आता इंसस्पेक्टर साब, कुछ समझ में नहीं आता सिर्स आप नूर डैमन्स उडाये गए जो हार आपने तेजोरी में रखा था, वो आपके सामने है कहना क्या चाते हैं, अपनी दुकान के हार में मैंने नकली हीरे जबा दिये हैं अरे ओ तो खैर होगी इंस्पेक्टर, हमारे आकान इनी की दुकान में वो हीरे चेक कर लिये थे वना वो हार लेकर हम अपने मुल्क चले जाते, तो ये बाद में कहते हैं, हमने तो असली हीरे दिये थे अरेस्टेट मैं इंस्पेक्टर, ये कुछ चोर है जेक साम, तर सोच समझ के बात कीजिए, सारे शेयर में मेरी सच्चाई और इमानदारी के चर्चे हैं दूर दूर तक इस धंदे में मेरा नाम है, जिससे सुनकर आप मेरी दुकान पर आये थे और अब आप ही मुझे चोर कहने हैं फुजूर का बात मत करो, अब असली दायमंडिया तुम नकली वापस क्यां यह अमानत में खयानत है, अधकरी लगो इंस्वेक्टर, वो डायमंड दस क्रोर कह था तुम वापस कर दूँगा दस करोर, बेज दूँगा अपना सब कुछ मैं खुद मिट जाओंगा शेख, नाम और इज़त को नहीं मिटने दूँगा दुनिया को यह नहीं कहने दूँगा, कि प्रेम बाबू ने अमानत में खयानत की है तुम्हारे हीरे नहीं लोटा सकता कीमच चुका दूँगा भले मुझे सडकों पर जाना पड़े एक एसाब चुकता हुआ, सडकों पर पहुंच गया प्रेम बाबू कमान, लेट उस सेलिब्रेट हाथोड़ा, वो आप तक सडकों परने गया सेट क्या आप बकवास करते हो, सारे शेहर में इस बात का चर्चा है, सब कुछ भिग गया है उसका वो मकान मैंने खरीद लिया है, वो बाल बच्चे दर आदमी है, सोचता कि उनने लेकर वो कहा जाएगा जहन्नम न जाएगा, दर-दर की ठोकरे खाने दो उसे, तुम भी जीब किसम के आदमी हूँ, मैंने दोस्तों गया उसके इसका सेड, इसका, जो मैंने तुम्हें पहले सोना पहुचा है था, उसके हर दस ग्राम पे, डेट सो रुपया होट चुकाओगे देखो तुम, ठीक है, चुकाओगा, लेकिन सबसे पहले उसे घर से बाहर निकालो मगर हम कहा जाएंगे बाबुजी, कोई दुसरा घर भी तो नहीं मिला इस देश में लाखों लोग उस नीली छत तले रहते हैं बिटी, हम भी सही अल्ला न करे मालिक, आप पे ऐसी नौबत आए, मेरा घर आपी का तो दिया हुआ है मुझे केली जान के लिए बहुत बढ़ा है, चलिए वहीं चलके रहिए अरे जाओ जाओ वहीं जाके रहो, मेरा टेम मत खराब करो मालिक चलिए, नमस्ते परिम बाबू, क्या ये ख़वर सच है, लोग कहते है आपने अपना बंगला बेच दिया कहने दो भाई, बस ये ना कहें कि मैंने अपना इमान बेच दिया, आपकी चिठ्थी, चिठ्थी लाए हो अरे शान लगते हो, किसके चिठ्थी है? रवी की, इस महेने उसने तीन हजार ज्यादा मांगी, तीन हजार और? क्यों? वो राइडिंग क्लब का चैंपियन बन गया है, दोस्तों को पार्टी देनी है, यहां डाल रोटी के लाले पड़ गये, वहां वो पार्टियां देना चाहता है, उसे साफ लिख दोची, छोड मेरे पूदिन नहीं रहे, नहीं लक्ष्मी, अभी बेटों को यह इल्म नहीं होना चाहिए, कि हमारे पुरे दिन आ गये है, उनकी परिक्षा सर पे आ गई है, अगर दिमाग परेशान हो गया, तो पड़ाई में दिल नहीं लगा सकेंगे, मगर इतनी रुपे लाओगी कहा अब ये चिंता छोड़ दो, आउ चाहे पीलो, लीजे रहीं भाई, बेच दीजे इन्हें, नहीं मालकिन, आप सुहागन है, आपकी कलाई सोने हो जाए, ये मैं नहीं देख सकता, सुहागन का सबसे बड़ा श्रिंगार उसकी मांग का सिंदूर है, बस वो बना रहे, उचसे उनकी परिशानी नहीं देखी जाती, लीजे रहीं भाई, पेच टल ये इन्हें, और मानी ओर्डर कर दीजे, मगर मालकिन आप, आपको मेरी कसम, आपको में भाईचि आप passy. आप आधे घंटे पहले आते प्रेम बाबू तो सारा कर्ज चुका देता, अभी एक लेंदार को सारे पैसे दे दिये, अभी तो मेरे पास कुछ भी नहीं है उस कर्ज में से अगर पांच साथ हजार भी मिल जाते, प्रेम बाबू, जहर खाने को पैसे नहीं है, बैठिए, चाई पी कर जाईए, अगर जहर खाने को पैसे नहीं है, तो चाई का खर्च भी बचा लीजिए मुझे तो यकीन है बाबू जी, कि हमारी बरबादी में किसी एक आदमी का हाथ नहीं है, हूब हूब उसी डिजाइन का नकली हार कैसे बन सगा, जरूर किसी जानकार जहरी ने बनाया है, और आप ही किसी आदमी ने आपका डिजाइन उस जहरी तक पहुँचाया, उस डिज इनका हिल्म मुझे जी के आलावा और तीन कारीगरों को था, सब भरोसे के आदमी है, अब किस पर शक करूँ मैं, बाबू जी, जब आपने आबनू डायमंड्स तीजरी में बंद किये, तब आपके करीब कोई था, मुझे जी थे, लो, तो मुझे जी ने लॉक का नमबर न नोट करने से क्या होता है, दूसरे लॉक चाबी तो मेरे पास थी, नकली चाबी भी तो बन वाइजा सकती है, अशली चाबी हात लगे तब न, वो चाबी तो मैं किसी कुछूने तक नहीं देता, तब तो बाबू जी मेरा एक ही सुझाव, आप उन चारों का पुलिस कावा बाबुजी और कोई नहीं अगर उनमें से कोई नमक राम है भी तो उसका पता चलाने के लिए मैं बाकी तीन बेकसुरों पर आत्याचार नहीं कर सकता कर सकता हूं लेकिन जब दुबारा दौलत मन बनने का उपाय है हमारे पास तो खामखा घरिब क्यों बना रहा है यह सवाल है मेरा मैं अब मैं कुछ निकांगा चुनिए इसकी बाते हैं मुझे तो डर लगता है विजय दौलत खोने के बाद करें एक बेटा भी न खो बैठूँ आ हाहा गमला देती रहो कमला रानी यही प्रेरणा बार बार देती रहो लेख लायो तो इस टेबल पर कहानी लायो तो इस धूल भरी ट्रे में और कवीता लायो तो रद्दी की टोकरी में मगर एडिटर साब मेरी कवीता को आपके उजाला वीकली का वार्शिक पुरसकार मिला था तो आप ही है कवी राज विजय भाई बड़े मौके से आए इस समय मेरे भीतर भी कवीता उत्पादन उबल रहा है दिराजिये दिराजिये सर में अपनी नई कवीतायन आया हूँ केताब चपवाने के लिए सरु क्या के मुझे पैसों की सक जरूरत है और मुझे प्रशन साकी सिर्फ दो हफते पहले नया नया कवी बना हूँ जरा सुनिये चंद्रमुखी है तू रोजनी भी नितंबनी भी एद मेरी कबल नैं भान छेदें जिसे और प्राणी कभी न संभला शहद का चत्ता कहूँ तुझे या फिर कहूँ तुझे फूलों का बमला वहाँआ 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 वही कैसी कई कविता जगत पर है ये ब्भईया, बड़ा भयंकर हमला है। है न? कविता जगत को हिलाके रख दूँमा साथ आखर हमें कभी बनाके ही चोड़ा इलाइचीने इलाइचीने? जी हाँ इलाइचीने जब कोई सूंद्री शेर जैसी मूच वाले को इलाइची खिला है तो इसका अर्थ क्या हुआ हो सकता है मूच वाले के मूँसे बद्भू आती हूँ बद्भू? ची कासे बन जाते हैं लोग कवी अजी इसका अर्थ ही होता है कि वो हो गई हैं हमारी मूचों पे मोहित और हमें इलाजी दे दे के कर रही है प्रेरित मुभारुख सर, मुभारुख हो अब आप हमें भी थोड़ी प्रेरना दे दीजे क्या मतलब अपनी प्रियत्मा आपको दे दू प्रियत्मा नहीं सर, पैसा कविताओं की किताब छपने का एडवांस बई देखिए, वो तो श्रद्धा देवी दे सकती है मैं उजाला वीकली का एडिटर हूँ और पब्लिकेशन की मालकिन वो है अच्छा तो फिर उन से बेंट करवा दीजिए बड़ापकार होगा आपका तो फिर रुख जाएए, थोड़ी देर में आती होगी सुनिये, मुझे एकांद चाहिए क्या? अकेला पन, कविता का उतपादन भिरू बलबा उतपादिये सर, उतपादिये उतपादिये? ने ने, उतपादिये, उतपादिये इधर लाओ ये फाइल तुम्हारी ये हिमत, प्राइवेट फाइल पढ़ने के लिए चोरी-चोरी यहां तका पहुँचे खुले बंदों आयों देवी जी चोरों की तर तो आप आती है, फोटो लेने, लाओ ये चड़ा, बाहर निकलो क्यो? मैं कहती हो बाहर निकलो अरे थोड़ी बहुत क्रायक है क्या आप? सीधी तरह से निकलते हो, चप्रासी से कहूँ कि धक्ये देकर निकाले तुम्हे अरे क्या निकाले या या राग धमाल क्यों छेड़ रखा है मैं जो फाइल तयार कर रही हूँ, उसे मेरे ड्रॉयर से चोड़ी करके ये भागने वाला था ये फाइल आरे मेरी है एडिटर साब, ना जाने क्या बहर है मुझसे पहले भी एक बार जबरन मेरे गले पड़ गई थी ये चार्सो फिसी तो इसने की थी, जटा हुआ बदमाश है उल्लू बना रहा है आपको, जरूर धरमदास ने भेजा इसने जासूसी करने जासूसी पर देखा, इनके अकल का नमुना मुझे जासूस के रही है अना जाने कैसे कैसे पागल पाल रखे, शटा दीव निर्ट अब आप, अब आप ही फैसला कीजिए, ये फाइल मेरी है या इनकी हाँ हाँ, देख लीजिए, देख लीजिए हाँ रादा, इसमें तो कभीता है लिखी है हाँ इसल वालिका देखा एडिटर साब, इनकी फाइल तो ड्रॉ में थी और उसकी चोरी का दोश मुझ में लगा रही थी ये यूवती के दोश को भी, जो कर ले सुईकार, उसी मर्द बच्चे का होता है बेड़ा पार, मैंने लिखी है मेरा बेड़ा पार तो तब होगा सर, जब मुझे एडवांस मिलेगा, बहुत सब्सक्त है, कब आएंगी आपकी ये शद्धा देवी आज वो नहीं, केवल उनके फोन आएंगे, ये गभी अभी आया था कि वो नहीं आएंगी फिर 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 आईए, ये फाइल यहीं छोड़ दाईए, हम उनको कल दिखा देंगे ठीक है सर, चलता हम, नमस्कार चलिए, नमस्कार कौन था वो? विजय वर्मा वही, जिसे कविता का वाशिक पुरसकार मिला है हाँ, वो मेरा चेला बनना चाहता कमला जी बस सर, कर ही रही हूं देखू, कहां तक पहुची चालू रहिए, प्रेव से चालू रहिए अच्छा है, बहुत अच्छा है अच्छा है, बहुत अच्छा है लीजे न, इलाईची धन्यवाद, एक संपादक के लिए ये पुरसकार किसी अंतर राश्ट्री पुरसकार से कम नहीं है इंतरनेशनल इलाईची, जिस पर मेरा जनम सिद्ध अधिकार है किसी और को मत दीजिएगा जी नहीं, आप ही को दूँगी थेंक यू विजे जी अरे आप, आप और यहां बावे में कैसे यही रहती हूँ, यह जूरी शॉप मेरे डड़ी से धरम दासकी है उन्हें लेने आई है, को आगे आप से नहीं मिलूँगा तो फिर किससे मिलूँगा ड़ी मैं यहां हूँ नमस्कार मुशी जी नमस्ते यहां बस अच्छा हून विजे बेटे विजे इस सवयव में यह जी प्रेम बाबु के नत्यों का विजेस हाप ऐाव लवम तृ वु आइ इन्हें बाबुजी से क्यों बह रहा है। मैं क्या जानू विजे बेटे ये तो बड़े लोगों की बाते हैं। अच्छा मैं चलता हूँ। आज ये बाल बच्चों को लेके गाउं जाना है। अच्छा। मुंची जी, ये मारती गाड़ी आपकी है। आपके बस कैसी है। बात ये है विजे बेटे के। हाँ, पिछले मैंने लोटरी के कुछ ठिकी स्खरीद लिये थे। बस लगे लोटरी। अच्छा, लगता है तगड़ी लोटरी लगे आपको। जो शहर छोड़के भाग रहे हो। जी नहीं, भाग का रहा हूँ, आता रहूँगा ना कभी-कभी। अच्छा, चल, चल! क्या हुआ बीटे, कुछ काम मिला? बस चुटा हूँ मा, बड़ी मालदार पार्टी है। पढ़ जाएगा मामला? मामला पढ़ जाएगा? यहने के काम मिल जागा माहा, बस कुछी दिनों की बात है। लो, भाई यह भी आ गए। रवी तेरे कुछ हुआ? आ गए बीटे, कवीता संग्रे के लिए पेशकी मिल गई। नहीं मा, कुछ दिन बाद बुलाया। अब तो एक एक दिन काटना भारी पट रहा है। तो फिकर मत कर, माज सब ठीक हो जाएगा। अरे हाँ बाबुजी, बाजार में मुंशी जी मिले थे। मारुती गाड़ी में घुंते हैं आजकर। इतना रुपया मुंशी जी के पास कहां से आया। यही तो सवाल है। कह रहे थे हैं लोटरी लगी है। लग भी सकती है बेटे। अपने अपने नसीब हैं। आप तो सारी दुनिया को अपनी तरह समझते हैं बाबुजी। यह क्यों नहीं सूचते। कि मुंशी जी ने अपना नसीब खुद खोला है। वही आप नूर हीरे उड़ाकर। मेरा भी यह ख्याल है बाबुजी। मुंशी जी धरमदास के साथ निकले दे उसकी दुकान से। दोनों में खुब छंड रही थी। तुम लोग तो बेकार शक किये जा रहे हो। मुंशी जी कुछ कामकाज के लिए गये होंगे धरमदास के पास। कौन सेट धरमदास भईया। वही जो। जी हाँ वही जोहरी धरमदास। जिसकी बेटी ललिता को आप बहुत अच्छी तर जानते है। धरमदास की बेटी से तुमारी जान पैचान कैसे हुई। वह वह बस यह ही बाबुजी। फुना में मेरे साथ पढ़ दी थी ना। बड़ी अच्छी लड़की है बाबुजी। मगर उसका बाप बड़ा गलत आदमी है। उन बाब बेटी से दूर रहो समगे। मगर क्यों। क्या किया से धरमदास जी ने। कुछ 15 साल पहले उसने एक ग्रहक के साथ हीरों की हेरा फेरी की थी। मुझे हीरे पहिचानने के लिए कोर्ट में बुलाया गया था। धरमदास मुझे देड़ लाक रुपे के रिश्वत देना चाहता था कि मैं उसके पक्ष में बयान दूँ। लेकिन मैंने वही कहा जो सच था। और मेरे बयान पे उसे एक मेने की जेल हो गई थी। इसलिए आज तो उसे बैर है आपसे। अब तो मुझे यकीन हो गया बाबुजी के धरमदास नहीं मुझे जी को खरीद कर वो आब नूर हीरे उडवाए हैं। लेकिन जब तक मुझे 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 जी के खिलाफ ठोस सबूत नहीं मिलता मैं उन्हें वफादार ही समझे। अब घर वैटे सबूत मिलने से तो नहीं बाबुजी उसके लिए हमें कुछ करना होगा। बस आपकी आग्या की जरूरत है। तुम क्या करना चाहते हो। पहले तो सिट धरमदास से मेल जोल बढ़ाना होगा। धरमदास से मेल जोल बढ़ाओगे तो तुम्हें भी जालसाजी के रास्ते पर चलना पड़ेगा। मगर सीधे तरीके से वो हीरे हाथ नहीं आएंगे बाबुजी। तो ना सही। मैं कभी गवारा नहीं करूँगा। कि मेरे बेटे किसी भी हालत में गलत रास्ता अपना है। साफ साफ बताओ रभी। तुम धरमदास से हीरों के लिए मेल जोल बढ़ाना चाहते हो। या उनकी बेटी के लिए। फोफ फोफ आप लोग ये के समझ मेट है। बेटा वो धरमदास की बेटी है। दूर रहो उससे। मगर क्या ये जरूरी है मा कि बाप अगर बुरा है तो बेटी भी बुरी हो। मुबार्ख हो मेरी जान। हम दोनों का प्यार भी रोमियो और जूलेट की तरह आमर होने वाला है। क्या है कि उन दोनों के घरानों में भी दुश्मनी थी। और हमारे बापों के बीच भी कमाल की दुश्मनी है। दुश्मनी है। तुम्हें के से मालूम। कल शाम को पता चला कि हमारे बापों के बीच साप और नेवले वाली सिचूइशन है और उलादे फांद बड़ी हैं दुआदार इश्क में हमारा प्यार अमर होके रहेगा डालिंग अमर होने के लिए मरना पड़ेगा डालिंग रोम्यो जूलियर की तरह कतार घोंपकर मुझे उस तरह नहीं मरना आव ऐसे यह भी ठीक है इश्क में ओमर खायाम वाले पोज में मरना चाहिए एक दुसरे को अंगूर खिलाते हुए है न एक तरकीव है डालिंग हम जहर से पहल अंगूर वाली सिचुशन जमा देंगे वो कैसे अगर किसी तरह तुम्हारे बाप दी ग्रेट मुझे पसंद करने लगे और बाद में उन्हें पता चले कि मैं प्रेम बाबू का बेटा हूं तो उनका जहर फीका पड़ जाएगा गुरादिया तुम मेरे बाप को मत बताना कि तुम अपने बाप की बेटे हो तुम्हारे बाप को मैं नहीं पताऊंगी कि मैं अपने बाप की बेटी हूं अरे भॉंदू ऐसे हमारी माओं को गाली लगेगी चाह मैं कब कहती हूं किसी और को बाप बनाओ हम कुछ दिनों के लिए अपने अपने बाप का नाम छुपा तो चलो मिलाओ, आज ही काम दिलाती हूं. अरे, ऐसे कैसे काम दे तू बेटी, मेरा जो काम है उसके लिए तजूर्बा चाहिए और फिर खास किसम का कैरेक्टर चाहिए. तजूर्बा हो जाएगा डाडी और इनका कैरेक्टर बहुत उंचा है. यही तो मुश्किल है. क्या मतलब? यही कि एक तू उंचा कैरेक्टर. और दूसरे, तुम्हारी सहली इनकी बहन है. कोई अच्छा सा काम देना होगा, ऐसा वैसा काम कैसे सौप दू? सेड़ जी, मैं ऐसा वैसा काम भी कर लूँगा. आप जरा सौप कर तो देखिए. नहीं, रभी, नहीं. सोच समझ कर काम दूँगा तुम्हें. अच्छा इस वक्त मैं जल्दी में हूँ, बाद मैं फिर कभी मिलना, ओके? जी, आ. इंटर्व्यू दे आए, बेटे. दे तो हाय हो, मा. अब नौकरी मिले तब न. सुझवे कब चाय पिला दे बहुत हो गया हुआ. चाय की पती खत्म हो गई है, भहिया. कुछ देल सबर करो, रहीम चाचा राशना ने गय है. रहीम भाई, थैली खाली. कुछ भी नहीं दिया पनिये ने? नहीं, कहाँ पैसे लाओ, उधार नहीं मिलेगा. अब रात का खाना कहाँ से आएगा, मा. घर में मुश्किल से पावभर चावली बचे हैं. क्या हो गया तुम्हें? सोहन अलवा कोई भूले से ना खाए बाबुजी. मेरा वो दिल्ली वाला दोस्त ना जमील. तुम तु जानती हो मा, अपना जमील. अने शायद तुम नहीं मिली उससे. तो दिल्ली से सोहन अलवा लेकर आ गया. अब सोहन हलवे की तीन-तीन इतनी बड़ी ठिक्किया उसने मुझे खिला दी. शुद्धी की वायू पेड़ से लिके गले तब फुदक रही है. गैस उगई, गैस. अब तीन दिन तक मैं खाने की तरफ देखी भी नहीं सकता। और मैं दूसरों को खाते देख तो सकता हूं लेकिन खुद नहीं खा सकता। वह हुआ यू मा के जब मैं घर लौटा था ना तो रास्ते में गोपी मिल गया. और वो भी दिल्ली से लौटा है, सोहन हलवाली है? ना ने बाब जी, उसके भतीजे का मुंडन धाना इसने जबरदस्ती करके घर ले गया तो आज सुबह से लोटा लेकर बार-बार बैतुलखला का दर्वाजा जाक रहे हैं तुम तीनों भूके रहना चाहते हो ताकि घर के बाकी मिंबर कुछ खा सके नहीं बाब जी कैसी बात कर रहे हैं? नहीं बच्चों सुख दुख बातना हमारे घराने की परंपरा है लक्ष्मी आखों में आसूं क्यों? अपने दुर्भाग के पर हमारी जीती जी अपने बच्चे भूके रहे ये दिन भी रेखना था हमें अच्छे पुरे दिन सारे दिन इए दिन गुजर जाते है घं का है आसम नहीं घं मिलके हम गीत गाते हैं सिदम हम पे कर लने सिदम गर जमाना सिदम हम पे कर ले सिदम गर जमाना सलामत रहेगा ये घर ये घराना सलामत रहेगा ये घर ये घराना चलो हसो, चलो हसो ना, जल्दी हसो, अब हस भी दो हम है तो क्या घम है, तुम हो तो क्या कम है नहीं आज खुशिया तो घम बात लेंगे नहीं आज खुशिया तो घम बात लेंगे जो है रुखी सुखी वो हम बात लेंगे किसी तर पिले सर नहीं है जुगाना सलामत रहेगा ये घर ये घराना सलामत रहेगा ये घर ये घराना हमारा मुकदर हमें आजमाले किसी हाल में हम नहीं रोने वाले कि आता है हम को सदा मुस्कुराना सलामत रहेगा ये घर ये घराना सलामत रहेगा ये घर ये घराना बहुत कुछ है बाती नहीं सब गवाया के छोटों के सर पे बड़ों का है साया ये दोलत है अपनी ये अपना खजाना सलामत रहेगा ये घर ये घराना सलामत रहेगा ये घर ये घराना सलामत रहेगा ये घर ये घराना मिस्टर विजय, मुझे आपसे कुछ कहना है पिछली दो मुलाकातों में कोई कसर रह गई है क्या? जो आप पूरी करनी है? देखिये, मुझे और शर्मिंदा मत कीजिये प्लीज आये न प्लीज बैचिये कहिए, क्या कर सकता हूँ? मैं आपसे उस दिन के लिए माफी मांगती हूँ मैं आपको कभी गलत ना समझती अगर उस दिन पूरा में आपके भाई मुझे चक्माना देते कि तो, बड़ाई शैतान है मेरा छोड़ा भाई अक्सर ऐसी हरकती किया करता जी अब मैं उसके तरफ से आपसे माफी मांगता हूँ चलिये, बूल जाएए वो सब तो पर इजाज़े दीजे, चलता हूँ सुनिये तो आजकल आप लोग बड़ी तकलीफ में होंगे न बुरा मत मानिये, हम अकबार वालों को नामवर लोगों की पूरी खबर रहती है आप प्रेम बाबू के बेटे हैं न जी आँ पल में क्या से क्या हो गया कुछ दिन पहले कितने बड़े आदमी थे अब भी है रादा जी वो निर्धन होगे तो क्या मानती हूं, गरीबों का पालनहार सदा महान रहेगा अब तो बस एक ही फिकर है मुझे बाबू जी का सारा बोज मैं अपने कंदों पे ले सकूं और घर का पूरा खर्च मैं चला सकूं कविताएं चपवा के कितने दिन चला सकेंगे आप आप कही अच्छी सी नौकरी क्यों नहीं कर लेते कहां इसी दफ्तर में मिलेगी क्यों नहीं मैं जानती हूं श्रद्धा देवी को आपकी कविताएं बहुत पसंद है और वो थोड़ा बहुत मुझे भी मानती है मैं बात करूँगी उनसे थेंक्यू रादा जी आगई श्रद्धा देवी गुद मॉर्ण बड़ी शांदार महिला है यह और समझदार भी चलिए उनसे मिलवा दू ए भगवान यह कैसा चमतकार कुकार सुनने वाले नटकट उधर है मालकिन लेकिन चमतकार करने वाला नटकट तो इधर है आपका बेटा वो दो हजार रुपए मुझे ओजारा पब्लिकेशन न दिया है मा मेरी कविता चपने का एडवान्स मेरे लाल अजी सुनते हो हमारा बेटा दो हजारों पर अडवांस लाया है सच वो लोग तुम्हारी कवीता चापेंगे जी है बाबुजी आपके आशिवाद से मुझे ओजाला अख़वार में एसेसिन एडिटर की नौकी मिल गई है लक्षमी यह इस जोरी का असली हीरा मेरे कॉलेज के फिस भर दोगे ना भाईया कल से में कॉलेज जा सकुएंगे ना ज़रूर सुजाता तुक जितना पढ़ना चाहे उतना पढ़ाएगा तेरा भाईया मैं सब पॉइंस नोट करके कल तुम्हारी नोट बूबूब वापस कर दोंगी याद रहेगा ना बूलोगा याद रहेगा ओकी बाई ओके बाई बा कर दोंगे बंगले पर गया मगर वहां तो मेरी दुनिया ही अंधेरी हो गई अब हम बंगले में नहीं छोटे से घर में रहते हैं चली ले वहां बाबुजी आपको देखकर बहुत खुश होंगे आरे उन्हें बाद में खुश करते रहेंगे पहले हम दोनों तो जी भर के कुश हो लें तो चले आज अपना मुट बढ़ा नट खट है आओ चले नहीं मा घर में मेरी रहा देखेंगे अरे वो घर पे बैठी है डालेंग और तुम्हारा होने वाला पती कॉलिज गेट पे तीन घंटे से तुम्हारी रहा देख रहा है उसका कुछ तो खयाल करो चु अब नूर हीरों के लिए है अच्छा बहरी गुट कहा है वो जूक एक बंगले में ठेहरी है वह जाके हार दिखा दो साधा पड़ जाएंगा अरे ये रास्ता क्यों रोका है कौन है तुम लोग सीधी चरा वो हीरों का हार निकालो सेट अच्छा निकालता हो हाग से रास्ता नहीं मिलेगा हम लोगाई वय्यक को छूँगा नहीं मेंक भुख भुख वा कौना लोका हाग। मख भरेख परिएएए आख तुम धाँख एएएएएएंग हाँ हाड निकालो सेथ कुछा हार ये हार नहीं नहीं निकाल वरनो तेरा भी कीमा बना डालूगा निकाल देथ सालेथ सेथ निकाल सालेथ पहरी पहना अंकल जी तेरा बेठे अंकल जी आप भी मर्द है बिलीव मी पहरे चके जबाए जबाए खाल खाल पहरे डाल रवी आइज रवी तुमने थैका रवी दोने बहुत बड़े नुकसान से बचा लिया है बहुत बड़े नुकसान से क्यों इस बॉक्स में करोडों का हार है क्या ने ने एक दो लाग का होगा सुरफ अच्छा अच्छा लेकिन जो आइसान तुमने मुझे पर आज किया है उसका बदला मैं कैसे चुका हूँ सेड़ जी मुझे अपने हैं काम पर रख लीजिए पर कौन सा काम दूँ तुमें कोई ऐसा काम जिससे मैं साल देड़ साल मैं कम से कम लगपती बन जा हूँ सीधे और सचे काम करने से इतनी जल्दी कोई भी लड़क नहीं बन सकता रवी वो लोग दूसरी किसम के काम करतें मैं तेस्री और चौथ्री किसम के काम भी कर सकता हूँ छेट जी क्योंकि मैंना देख लिया इस दुनिया में जिसके पास दौलत होती है दुनिया उसी का नाम लेती है इसलिए दौलत कमाने के लिए मैं सब कुछ कर सकता हूँ सब कुछ सब कुछ आप आजमा कर देखिए मैं पीछे नहीं है तुला वो तो वो तो ठीक है लेकिन देख ललिता आप ललिता के फिकर मत कीजिये अब आप लगए तुम दोने आपस में बाते करो मैं ये बॉक्स तुज़ोरी पे रखता हूँ जी उस दिन मेरे कहने पर भी ड़ी ने तुमें काम नहीं दिया आज कैसे दे दिया सब टीशम टीशम का कमाल है इसहार को हासिल करने के लिए कुछ गुंडों ने तुम्हारे डड़ी पर हामला किये मैंने उनकी चुट्टी कर दी नौकरी हासिल कर ली और जानती है वो गुंडे कौन थे वही जिन्होंने तुम पर पूना में हामला किया था बड़ी मुश्किल से धरमदास को चकर में डालके वो ही रह उसके घर से निकलवाई थे ताकि तुम लोग उससे रास्ता में लूट लो मगर हम करी अरे तुम लोग भड़नी और चुटके और चुटके पूला में भी धरमदास की लॉंड़ों के लुटा पाई थे मुझे सड़क पे बयोश होने के अक्टिंग करने पड़ी वहना साले के धर्त ताह तोड़ा लेकिन यूँ परिशान कब तक तहलेंगे आप? तुभे परिशानी नहीं है, रात का एक बजने गया, अभी तक रवी नहीं लोटा. आजाएगा, आप सूजाएए ना? मा हो ना, इसलिए कह रही हो, अगले जनम बाप बन जाना, फिर पता चलेगा, अवलत का दर्द क्या होता है? अदे, हस क्यों रही हो? इस उम्र में भी आप बच्चों जैसी बाते करते हूं. ठीक है, अगली जनम में मैं बाप बनने को तयार हूं, लेकिन एक शर्थ है, कि आप माप बनना? शायद आ गया. भावशी. जी बाबुजी, गड़ी देखी, बन पड़ गई है, चालू है, यह कोई घर आने का वक्त है, वो क्या हो गया बाप, तुमारे बहन की नीन टूट जाएगी, इस वक्त मैं तुम्हें ठीक से डांट भी नहीं सकता, इस वक्त सिच्वेशन जो है, वो डांटने वाली नहीं ह अशिरवाद चाहते हो मुझसे, जी नहीं, नौकरी मिलने का अशिरवाद चाहिए मुझे, नौकरी तुझ अश्ष। सिनेमा घर में डोर की पर बन गए हो क्या, जो इतने देर से आये हो, वो क्या है बाबुजी, वो क्या है मा, इंशुरंस एजेंट बन गया हो न मैं, इंशुरंस एजेंट, फिर फिर अब बड़ा विमा हासिल करने के लिए, बड़े बड़े लोगों से मेल जो रखना आज एक बहुत बड़ा सेट मुझे अपने साथ टार्फ प्लब ले गया, अच्छा, फिर? हाँ मा, तुम देखना, कैसे मैं उसकी लाइफ को इंशुर करता हूँ, अब देखो मा, भले ही मैं, अब देखो मा, भले ही मैं आधी रात को खर लोटू, लेकिन महीने का आज 10,000 पर हमा बड़े प्यार से कमा लूँगा, अच्छा, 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 कमा के दिखाओ बेटे, फिर मानेंगे, अच्छा, जाओ, सोजाओ, वरना ये तुम्हारे माच्चा हिकती रहेगी, और बच्चों की और मेरे नींद खराब हो जाएगी, जाओ, मुझे अच्छा की दुकान के साथ एक कलब चला रहे है, जिसके नाम में तीन यक्के जुड़े हुए है, यानि के हमारा थ्री एसिस कलब, अच्छा, यानि के पठाका हो पठाका, सेट धरमदास की छोकरी हो ना, हाँ, जाओ, कह दो, अपने बाप से की दुरलब आया है, और ये भी कह देना कि मुझे को घूर घूर के देख रहा था, भाग कर आदेगा कुट्टे की तरह दु मेलाते हुए, जाओ, अब दुरलब को जानते हैं, क्यों, क्या आवा, नीचे आया है, बोलिए, आप उसे जानते हैं, आपकी, तुम कैसे जानती है, कैसे ना जानूंगी, आते ही मुझे घूरने लगा, पत्तमीजी की बातें की, पक्का लोफर है लोफर, अब उसकी ख़बर रेता हूँ, उसे बाहर निकालिया डैरी, हाँ, जो निकालूगा, लेकि बेटी, जब तो उसे निकालना लो, तुम नीचे मताना, ये क्या बत्तमीजी है, तुम्हारी ये जुरत, मेरी घर आका, मेरी बेटी को घुरा तुमने, और अब बाप को घुरा हूँ, जी करता है तुम्हे कच्छा चबा जाओ, क्या बक्वास करते हो, आज के ओजाला अख़बार में ये खबर कैसे छपी, जिसमें मेरे नाम की तरफ इशारा है, मुझे क्यों दोसियते हो, मेरे नाम की तरफ भी तो इशारा है, मैं क्या बेवाकूफ हूँ, जो खुद अपने पड़ा पर को लोड़ी बा हमारे बारे में और छपने तो हम दोनों प्रबास हो जाएगे, मारे जाएगे, दुरलब को मारने वाला कोई सूर्मा इस धर्ती पर पैदाए नहीं हुआ है, देख लू हमें उस उचाला अख़बार को, ने, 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 चेंज नहीं करना, वो सारी गलबर चेंज से होती है, हलू, एडिटर नटवर फोन पर, सुनो खचर, अगर जान प्यारी है, तो धरमदास के बारे में जूटी खबरे छापना बंद कर, अरे जा जा, हमको धमकी देता है, अभी तो शुरू किया है, दर्जनों लेक छपेंगे, क्योंकि खबर सच्ची है, सुन बे जोकर नटवर तुम मुझे नहीं जानता, इसलिए चैकर आए, मैं चार कतल कर चुका हूँ, दुवारा तुने ऐसे लेक छापा, तो मैं तेरी पूंगी बजा दूँगा, मैं तेरा बेंट बजा दूँगा, फोन पे धमकी देरा गीदर, अरे मा का दूद पिया, तो सामने आकर बात कर, शेर की मूझ रखता है ये मर्द बच्चा, नजर मिला के देख, तेरी फूख ही संग जाएगी, हट! किसका फ़न था नटवर जी? तुम्हारे लेग बन करवाना चाहता है, आयो उसका भाब भी बन नहीं करा सकता, तू जूटी रहे बच्ची, इन भेडियों का भांडा फोल के रख दे, खबरे और फोटो लाती जा, असली काम मैं करूँगा, मैं! ये फोटो और खबरे ले आएं, तो फिर कौन सा असली काम रहेगा नटवर जी? छापना, छापने का होकम तो मैं ही दूँगा न भाईया! बड़ी महरानी, सर, हमारा काम तमाम हो गया अगर आप इजाज़त दें, तो हम... बेधड़क जाईए, बेधड़क जाईए, मगर सुनो राधा, अगर उस कौकरोज का फोन आए, या वो खुद आए, तो शेरो वाली स्मुझ को पुकार लेना हम आ जाएंगे! जरूर सर, फाले में तियो दोनो जाओ, आप तो हाथ दो के धरमदास के पीछे पढ़ देंए, वो इसलिए, क्योंकि धरमदास है गिरा हुआ इंसान है, समाज का दुश्मन है, उसका भांडा पोड़ने के लिए ही तो मैं जॉर्निस्ट बनी हूँ, धरमदास के लिए? उस उसने आपके खिलाफ क्या किया? पताए भी, आप उसकी हर बात कैसे जान लेती है? आप जाना चाहेंगे? मैं धरमदास की जेवरात के दुकान में काम करता था, उसने मुझे एक पैकेट किसी को पहुँचाने के लिए दिया, मुझे नहीं मालूम था, उसमें कही रहे हैं, राज से मैं मुझे पुलिस ने पकड़ लिया, लेकिन धरमदास ने मुझे पुलिस के सामने पैचानने से इंकार कर दिया और खुद को बचा लिया देखती हूँ कब तक बचा रहता है वो पकटी मैं साबित करके रहूँगी कि धरमदाजी असली मुझरिम है आपके नाम से ये जूटा का रंक मिटा करी चैन मिलेगा मुझे वो लोग बड़े खतरनाग हैं बेटे और तू अकेली जान आप परेशान ना हुजर रादाब उतनी अकेली भी नहीं है जीते रहो बेटे जीते रहो चलो बाई मुलाकात का टाइम खतम हो गया चलो बाबुजी अपना ख्याल रखना और देखो मेरी चिंदा बेखिल मत करना क्या करूं इंजालिम सलाहों को ऐसी हौन हार बेटी को कलेजे से भी नहीं लगा सकता निजाए मेरी बच्ची का खाल रखना आप एकर बखिजी सर बाब भी बागा नहीं होने दूँगा मा मा बड़े बही आ रहे किसी लड़की के साथ चला हट आइज एसे चकरों से कोसो दूर रखता है वो चकर सीना घर में पहुंच रहा है मा खुदी देख लो हाँ मा बाबुजी है ऐसी क्या देख रहे हो यह यह रादा है रादा जी मेरे साथ काम करती है अच्छा-च्छा शाथ काम करके लोग एक दूसरे को बड़ों का आदर कना भी जानती है बड़ी सुशील लगती है बेटी, तुम अखपार में काम करती हो तब तो काफी पड़ी लिखी होगी जी, में तक यानि भाईया जी की पड़ी लिखी है मा खुब जजी की जोड़ी भाईया तो अपनी बकवाज बंग करेगी मैंने क्या किया आपने अपनी मा और बहन से मेरे बारे में क्या कह दिया है कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं का क्यों मान तुम ही बताओ, मैंने तुम से कुछ कहा कुछ भी नहीं का रादा जी हमें तो बहुत अच्छे लगी बाबु जी आपको भी पसंद आई ना अरे पसंद कैसे नहीं आवेगी हमारे विजय बाबु की पसंद खलत थोड़ी हो सकती है मालिक हम सब का मुझे भी कुछ बोलने दिया जाएगा के नहीं प्लीज मोल बेटा बोल मैं रादा ज इसके इसलिए जानती है इनके पिता को भी तवा करने वाला वही है इनके पिता को जी तुम्हारे पिता जी कौन है बेटी बोलो ने कहां है आजकल वह जी बाबजी वह आजकल जेल में है जेल में अब तुम किसके साथ रहती हो रादा बेटी जी मैं अकेली रहती हूं और तुम्हारी माँ माँ आप नहीं है और कोई रिष्टेदा है जी कोई भी नहीं तो आप हमें अपना बनाओ बेटी हाँ बेटी अब हमारे यहां आती रहना अरे मालकिन कुछ ऐसा काम करो कि यह विक्टिया यहां से जाही ना सके इन्हें अपने घराने की बहु बनागे लेओ वाँ भाईया वाँ तुम तो बड़े छुपरस्तर निकले भाई यह इनके साथ पूना वाली तकरार प्यार बनकर घर तक बहुचना अपने यहां खड़े वो दर्वाजे से आते ही रादा जी को देखा तो बस देखता ही रह गया अच्छा माजी अब मैं चलू क्या है जल नमस्ते बेस्टा प्लक रभी विजय क्या राधा को पूनी से जानता है हां मा और इन दोनों की जुगलबंदी मैना ही तो जमाई थी अच्छा तुम तो जानती हो मा विजय विजय रोमांस के मा तो थ्री एस इस क्लब में फोटो लेने के लिए तुम अकेली जाना चाहती ह आप जाना चाहते हैं तो आप चले जाए ने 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 मैं कैसे जा सकता हूं मुझे तो यहां बैठना पड़ेगा ना तुम्हारी रक्षा के लिए मगर नटवर जी वो वाकई बहुत खतरनाग लोग है मैं जाओ इनके साथ आप फिक्र ना कीजिए मुझे कुछ ना होगा श असरत हो रही है पहलवान जी पूछ सकती हूं आजकल आपको मेरी इतनी चिंटा क्यों लगी रहती है जानती हूं आप ही होंगे अपने काम में ध्यान लगाई श्रीमान मैंने कहा तो था मुझे कुछ ना होगा तेरा तो बैंट बच जाएगा छोकरी मुझाला अख्वान में हमारे खिलाव तुई लिखती है ना कौन हो तुम हद थोड़ा वाट सुनाय तू हसी है जवा है और अकेली रहती है रात को पांच मुस्टंडे आएंगे और तेरे को उठाकर ले जाएंगे और उसके पास अब मिलकर बारी बारी तेरी गदर जवानी के साथ मीच, कमिना! अाह!' है लुद मनखी लुद! भुद⟁ लुद लुद भुद झाल कर तव्क महां कि अढखो धो। धयाँ कि यह प्कुल प्रणस्ट़ प्छल है जह पाल पर फप्र मुड़िस प्रियर प्रियू स्थिंफ़े लिग स्थिंए लिए! छियूंग लिए लिए! लिए लिए! लिए लिए! मुछ बत्वांंग मुछ इवीज द joints मुछ उको हुँ करीब आये ना ओफो एसी बारिश में शर्माना कैसा ये भी ठीक है बारिश में नहीं धूप में शर्माना चाहिए चलिए रहाँ चलो बैसे इस मौसम में आप बिना छत्री के कैसे निकल पड़े क्या करता है ऐसी लाजवाब छत्री मेरे पास नहीं थी न तो फिर नहीं निकलना चाहिए था देखे न बारिश की साथ साथ हवा भी कितनी तेज चल रही है ज्यादा भीग जाते तो सर्दी जकड़ लेती आपको हम जरूर जगड़ लेती लेकिन आपकी छत्र चाहा ने मुझे बच्चा लिया तैंकी बल्माच बड़ी महरबानी की आपकी बिल्कुल नए डिजाइन की चत्र है आपकी विदेशी है क्या इंपूर ने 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 जी बहुत पुरानी है पापा की है अरे आप इतना बीगे कैसे पसीने से जी पसीने से वो जो में शर्मा रहा था वैसे आपनी बेमिसाल चत्री बंद कर सकती हमने दागा है हाँ धक्थक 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 टसी धक्थक चिराकरी सावन बर्सी आखों में चुपालू आप पलकों पे तुझकों बिठालू चुरालू नजर से धक्थक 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 धर से धक्थक जियारा करे सावन बर्से अखों में चुपालू आपर कों पे तुझकों बिठालू चुरालाू नजर से धक्थक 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 धर से धक्थक चिराकरी सावन बर्सी कर दो कर दो कर दो कर दो मन में पी धड़कती जाए जो नर्याए सर से धक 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 जल से धक धक चिरा परे सावन पर से जाए आचल मेरा, आपना देना आचल मेरा, आपना लेना सर पे कोई इजाम न लेना ना काफिर तुम नाम न लेना प्यार में अब तु काम न लेना अगर से मगर से धक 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 धर से धक धक धियरा करे सावन बल से आचल में हुआ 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 है हो तो में क्या बादा भाई हो तो में क्या बादा भाई सोर के क्या तु यू शर्माई तुने मेरी नेद बुड़ाई मैंने काहे थी त्या भाई किसी जादुगर से धक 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 करें सावन बर से आखों में चुपा लूँ आपलकों पे तुझे को बिठा लूँ चुरा लूँ नजर से धक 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 धर से धक धक धियरा करें सावन बर से अभा में छुपा लू, पल को पे, कुछ को भी ठालू, चुरा लू नजर से धक धक, धक धक, धक धर से, जिरा परे सावन बर से हाँ, सेर जी, इस बात का फिकर मत कीजिए, माल मिलकुल से आपरेशिदी सही मिलेगा, रभीर, कल तक माली ने मिल जाना चाहिए, मिल गया माल, नहीं नहीं, हाँ, मीना, हाँ, तो ये जो क्या बात है, इतनी रात गए, सारा घर जाग रहा है, आपके इंतिजार में है, मैंने तो आपसे पहला ही बताया था बाबुजी, क्या ये भी में का काम ही ऐसा है, बड़े-बड़े रईसों से वास्ता पड़ता है, और अगर उनको खुश रखना है, तो रात को देन से आन हो, है करोड़ पती सेट, आजी उसने मुझसे दस लाग का विमा कराया है, मैं तो अपनी कमिशन भी लेकर आया हूँ, दस हजार रुपे, इसे रख लीजे बबबुजी, उस करोड़ पती सेट का नाम धरमदास है न, आपने अहराल के कमाई, अरे कुछ तो सोचा होता कमब तेरे बाप ने अपनी नेक नामी बनाए रखने के लिए, जिन्दगी की सारी पूंची ही लुटा दी, और तु, मेरा अपना खूल, मेरे अपने अउलाद, जो एक खाने की कमाई लाया इस घर में, ये आप से किसने कहा बाबुजी, मैंने कहा है, ठीस इस गम में तुभार काली कर्टूते देख चुका हूँ, अरे उस दिन बाबुजी ने तुझे समझाया, कि धर्मदा से मेल जोल बढ़ाएगा, तो गलत राश्ते बे चला जाएगा, मैं गलत राश्ते पर हूँ या सही राश्ते पर, इस बात का फैसला कुछ दिनों के बात करना भाया, मुझे में कोई इजट ने होती बाबुजी, जब अब धन्वान थे, तो आपके दर्वाजे पर वाबा करने वाले लोगों का मेला लगा रहता था, अब क्यों ने लगता मेला, सुन लिया तुमने, बिलकुल धरंदास का रंग चड़ चुका है इस पर, मैं समझ रही हूँ, इस प तुझे अच्छे बुरे की तमीज नहीं, कान खोल के सुन ले, तुझे दरंदास और उसकी बेटी को छोड़ना होगा, काम बनता नजर आ रहा बाबुजी, अधुरा कैसे छोड़ दो, अरे कमबक्त कुछ तो सोच, उस जो एक खाने में लोग तुझे देखेंगे, तो क्य यह कह रहा है, चाहता है खुद बदकारी के रास्ते पे चले और बाब देखता रहे, कभी सोचा भी नहीं था लक्ष्मी के अपने घर में ऐसा नालायक पैदा होगा, जा, दूर हो जा मेरी नजरों से, तेरी शकल भी नहीं देखना चाहता मैं, जा उसी धरमदास के पास ज मा, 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 क्या बात है मा, कुछ नहीं बेटे, अरे राधा बेटी, वहां क्यों खड़ी हो, अंदर आओ न, बस यो ही चली आई थी आप लोगों के दर्शन करने, कर चुकी, अब चलू, आते ही लोट चली, तरवाजे से अंदर आओ न बेटी, हमें इतना पराया क्यों ठेरो राधा विजे, तुम जानना चाहते हो न, बेटा, क्या हुआ रवी घर छोड़कर चला गया घर छोड़कर चला गया मैंने उसे बहुत रोका बेटा, लेकिन वो बहुत जिद्धी है कहता रहा, मैं जो कुछ कर रहा हूँ, सोच समझ कर कर रहा हूँ होसला रखे बाबुजी, होसला रखे रवी के चले जाने से आप पेटे निराशना हो आपके बड़े बेटे हमेशा आपके साथ रहेंगे आप सब की देखभाल करेंगे, सेवा करेंगे और एक दिन रवी को भी वापस ले आएंगे विजय जी, आपको छोड़कर कभी नहीं जाएंगे मुझे तुमसे यहीं उम्मीद है बहू बहू डड़ी, रवी कैसा काम कर रहा है? ठीक कर रहा है कैसा लगता है आपको? ठीक है, अच्छा लगता है सिर्फ अच्छा या बहुत अच्छा? यह कुरेद कुरेद कर क्या पूछ रही है? कहीं तूस गुरु गंटाल के चकर में तो नहीं आ गई? और ने डाडी, मैंने उसे काम दिल आया था न, इसलिए पूछ रही थी ओकी डाडी, मैं चलती हूँ, सरा शॉपिंग के लिए जाना है ओके, ओके, बाई बाई रवी, अभी पुरी तरह से लाइन क्लियर नहीं, तुम उन्हें अच्छे तो लगते हो, मगर गुरु घंटाल भी लगते हो देखती जाओ, थोड़ी दिनों बाद मैं उन्हें बहुत अच्छा लगूँगा और साथ में महा गुरु घंटाल लगूँगा रवी, गुरु घंटाल वाला इंप्रेशन मिटाओ, वरना डाडी, हमारी शादी का परमिशन कभी ना देंगे परमिशन तो मेरी जान उनका बाप भी देगा, वो भी कागस पर लिखकर यह मैड, दिखा दूगा तुमको, खेर अभी तो मुझे नौकरी पर जाना है, शाम को कहीं पर मिलो ना, पिक्चर देखने का मूड है सेट जी, सेट जी, सेट जी, तुम यहां कैसी यहां टपकने वाली है, आपने उसको यहां बुलाया था क्या? मैं उसे यहां क्यों बुलाओंगा, पागलू क्या? यह तो डॉक्टर ही बताएगा, मगर ललिता जी सीधा इधर आ रही है, देख लीज उदर सेट जी, मेरी तो यही सलाह, कि आज अपना इतना बड़ा कारोबार दिखाई दी जो उसे, क्या बखते हो? आपके बात वहीं तो मालकिम बनेगी, तो आज देख ले तो क्या हरज है? बंदो यह बखवास! सेट जी, वह कहीं बारी है आज़े, वह दुर्वास जी की तुर्फ देख रही है, कहीं तर न आ जाए उसे यहां से ले जाओ, कहां ले जाओ, कैसे ले जाओ? आरे भई इतने चलाक हो इतनी तेज़ो, को खेल जाओ को दाओ, समझ मैंने आ रहा सेट जी, कैसे पताओ उसको, किसी तरीके से भी पताओ अपने उसे यहां से ले जाओ ठीक है तो लाइए हाथ यह यह क्या है पर्मिट पताने का है अरो मिल गया पर्मिट हाँ मिल गया पर्मिट हो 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 कर दो कर दो कर दो डेते ने दिया मुझे पर्मिट तुझे पताने का अरो मिल गया मुझे पर्मिट तुझे पताने का न यमिले प सतने वाले तुझो बाज मने का तेरे डैडी ने दिया मुझे फरमिट तुझे पठाने का चल हट लट खट मेले इपतने वाली तुझो था जमाने का तेरे डैडी ने दिया मुझे फरमिट तुझे पठाने का लिखा है इस कागस पे तूट के प्यार तु कर मुझसे तूट के प्यार तु कर मुझसे ये काँज दिखला मुझे को क्या है लिखा पढ़ा मुझे को इसमें लिखा है मानले बेटी कहना इस दीवाने का तेर डैडी ने दिया मुझे परमिट तुझे पटाउने का पिर डैडी ने दिया मुझे पर मिट पताने का शर्म नहीं, हत लाज नहीं, हत होश में क्या तूआज नहीं चोरी से चुपके छुपके हम मिलते थे चुप छुपके आज मिला है मौका खुला खुला आज लड़ाने का तेरे डैडी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने का तेरे साथ ही जीना है तेरे साथ ही मरना है तेरे साथ ही जीना है तेरे साथ ही मरना है तेरे साथ में जीना मरना है फिर परमिट ये परमिट तब परमिट क्या खरना है खुब गहाला दूनदा है ये तुने मुझे सचाने का तेरे डैडी ने दिया मुझे परमिट तुझे पठाने का तेरे डाड़ी ने दिया मुझे परमिट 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 तुझे पठाने का पढ़ गई अधोरा फिर खाबर चाप दी नटवन ने शेर की मूच औरे कौन है आप दूस्त लोग अधोरा आए शेर की मांध में आकर शेर से ही छेल खानी शायद इस मूच पर नजर नहीं डाली आप लोगोने डाली नजर भूतनी के अब तो इस उस तरह पर नजर डाल बड़ा मंझा हुआ हाथ है श्रीवान उच श्रेणी के खांदानी हज्जाम लगते है आप तेरे लिए या मराज हूँ बेटे पकड़ा साले को अरे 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 ये कैसा अशिष्ट व्यवार है बंदुगर्ण कितनी किलाश फेल हो उस दिन तो बड़ी डिंगे मार रहा किसी और ने मारी होगी बंदु मैंने तो अपने जीवन में एक मक्षी तक नहीं मारी बड़ा कोमल सभाव है ने मेरा बकवास बंद कर उस दिन मैंने तुझे फोन पर कहा था कि आइंदा धरमदास और दुलब के बारे में कोई खबर न चपए कौन दुलब कैसा धरमदास म जाला मुझे तो हर तरफ अंधेरा या अंधेरा दिखता है भाई कुछ देर के बाद एक कार्टून भी नजर आएगा शिशे में कार्टून जगरो सलेगा मुख नैंने क्या कर रहे हो नैंने मेरी बात सुनिये मेरी बात सुनिये ये बड़ा नीच में वाग है तुझे सबक सिखाने के लिए सिर्फ तेरी आदी मूच काटी है शेर मर्द आइन्द हमारे बारे में कुछ चापा तो कुछ और भी काड़ दूआ एञाओ। थोरा! हाँ, थोरा नहीं। थोरा नहीं। कया creditayrum लिख डाला थुम्हें है इस बार? इस बार धरम ढास के खिलाफ काफी कुछ मिला है. अगले इश्यों में ही झप जाएगा। रादा। जी, आपका आधा मुझ क्यों ढखा हुआ है? दार दुखती है सुनो धरमदास के खिलाफ अब कुछ नहीं छपेगा ये आप क्या कह रहे हैं मैंने उसके और दुरलब के बारे में कुछ और ख़बरे कठा की है चूटी हैं वो खबरे धरमदास का शहर में इतना मान है तुमने बेकारी मुझे उसका खिलाब भड़का दिया ये आप तो क्या होगे नटवर जी उसन तो आप कह रहे थे कि आप शेरों की मूच रखते हैं आरे बाबा वो ही मूच है खत्रे में हैं कुछ और भी कुछ और क्या अब क्या बताऊं यानि वो आरोप गलत निकले तो मेरी मूच नीची नहीं होगी क्या बिल्कुल सच्चे है वो आरोप कुछ और लेक छपने तो दीजिए सापित हो जाएगा इस अखबार में क्या छपेगा और क्या नहीं छपेगा ये तै करना मेरा अधिकार है अगर मगर कुछ नहीं जैसा मैंने कहा है वैसे लेक अब नहीं छपेगे नहीं छपेगे ये मेरा अटल फैसला है कमाल अब क्या करेंगे कुछ तो करना ही पड़ेगा जिस काम का पीड़ा उड़ा है हमने उसी अधूरा तो नहीं छोड़ सकते है कौन हलो क्या मैं अंदर आ सकती हूं सर आए आए क्या बात है सर आप मुझे चुपाया बैठे है अब क्या मुझे दिखाऊं मैं आपको ओ समझ गई उस दिन की कवीता पाठ के लिए आप शर्मिंदा है न कवीता पाठ के लिए आजी छोड़िये पसीने पसीने कर दिया था आपको अगर वो कबाब में हड़ी न तपक पड़ता तो आप घश खाकर जूल जाती इन बाहों में सर मुझे एक हफते के लिए छुटी चाहिए सर एक दिन की भी नहीं अगर आप दफतर नहीं आएंगी तो हमारा क्या होगा पर सर दफतर में दूसरे टाइपिस भी तो है आजी वो इलाइची खेलाना क्या जाने वो मंद मंद मुस्कान क्या जाने इलाइची सर कौन है यह क्या सर आपकी आधी मुझ गई किदर हो गई है उस तरह की नजर किसने काटी दूरला खुद मैंने खुद ही काट ले और किसका हाथ पहुंच सकता है शेरों की मुझों तक दरसल आप ही कारण है इस मुझ मुंडन का मैं वो कैसे सबेरे जब मैं बाथरूम में आ आपके ध्यान में खोया हुआ दारी बना रहा था तो उस तरह कुछ ज्यादा ही खिज गया मुझे तो चिंता है कहीं आपकी लगन में एक दिन अपनी गर्दन नकाड वैठ हूँ है ऐसा जुलम न कीजेगा लीजे इलाइजे खाये अवश्य संसार में सबसे मजबूत दंधन में जकड़ चुके हैं हम और इस बारीकी को वो बेवगूफ विजे क्या समझेगा कौन से बारीकी इलाइची की बारीकी वो बेवगूफ समझता है कि मेरे मुझसे बदमू आती है इसलिए आप मुझे इलाइची खिलाती है ऐसा कह रहा था हा था हा हां गॉइंग तो बी वेरी सून मैं शादी करने चारी हूँ बाई शादी है इलाइची की शादी कभी वर नट राज कट वाले वाकी की भी कट वाले कौन है बे ओ ओ मैडम नमस्ते नहीं मैं समझा कोई ऐसे ही जी जी भूकम कीजिए विजय को भेज दू अब ही भेज देता हूँ आपके बंगले पे सुनिये मुझे शाद्धा देवी ने बुलाया है मैं आप मिस्टर विजय है ना जी आप प्लीज आके कह दीजिए कि मैं आगया हूँ मैं नहीं जा सकती आप उधर बैठे वह आप है आएंगे बड़ी मखरूर है देखा तक में मिस्टर विजय उनका गोला उठा देंगे क्या पास ही तो पड़ा है प्लीज उठा देजिए ना लीजे और सुनियो में साथ आप मेरा नाम जानती है तो यह भी जानती होंगे कि मैं श्रद्धा देवी के अख़बार में एसिस्टेंट एडिटर हूँ उपकार करके नाराज होना आप जैसे अच्छे कवी को शोभा नहीं देता विजी बाबो नमस्कार मेडम तुम आगए विजे आओ इधर बैठकर बातें करें बैठो तुम्हारा कविता संग्रे चपकर आगया है मारकेट में जी लोग पसंद कर रहे हैं सवाब के क्रिपा से हुआ मेडम नहीं तुम्हारी अपनी काबलियत से हुआ है सैटार का तुम्हारा अपना एक अंदाज है मैं चाहती हूँ तुम्हे एक नया कविता संग्रे लिखो जिसमें नई बाते हों नई विशे हों कौन से विशे अपने देश के मौजूदा हालात हर तरफ कितनी करप्शन कितना ब्रष्टा चार पहला हुआ है अपनी कविताओं में इनके खिलाफ आवाज बुलंद नहीं कर सकती क्या आपका सहरा मिले तो जरू करूँगा मेडम लेकिन अफसोस तो यह है कि अपने उजाला अखबार में जो आवाज बुलंद की गई है वो भी दबाए जा रही है क्या मतलब मतलब यह कि सेठ धर्मदास ने ब्रश्ट अचार की कुछ अड़े खोल रखे हैं उनका भांडा फोनने के लिए रादा जी कुछ आर्टिकल्स लिख रही ही थी नटवलाल जी ने कहा कि अब वैसे आर्टिकल्स नहीं चपेंगे मगर क्यों नहीं चपेंगे मैं बात वह आर्टिकल्स चपेंगे थैंकियो मैडम आपका बहुत बड़ा अपकार होगा अरे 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 बेटी संभाई करो जोट तो नहीं लगी नहीं ममी विजे ये मेरी बीटी है नेना ये तो देख नहीं सकती नाम रखा था नेना वो बच्पन में ही आखे मुझ पर तरस खाने के जरूत नहीं है मिस्टर विजे तरस से तो नाराज के है फली चलो ममी सबहल के बड़ी स्वाभिमानी है आखों की रोशनी वापस मिलने की कोई उमीद नहीं बड़े बड़े स्पेशलिस को दिखा चुकी है अब तो यही फिक्र खाय जाती है कि मेरे बाद क्या होगा मेरी बच्ची का कौन करेगा इसकी देख भाल उनका ब्याह करा दीजीने मडम आखे नहीं तो क्या हुआ बाक कि शुरू करने के लिए लेकिन वो शादी करें तो सिर्फ मेरी बेटी के लिए मेरी दौलत हासल करने के लिए नहीं मुझे यकीन है कोई नेक लड़का जरूर मिलेगा कई यह कैसे आना हुआ ची वो मेरा बेटा चाहता है कि सुजाता के साथ उसका लगन चलती हो जाए अर लगन की तारीख बताइए पहले आप लोग बतलाईए ना कि दहेज क्या होगा रोगन इतना देंगे जी मेरे अजीद के लिए तो प्रेम बाबू लड़की वाले अब तक चले आ रहे हैं 12-15 लाख देने के लिए तयार है 12-15 लाख हम कहां से लाएंगे उजड चुके हैं तो चले उजडने का कंसेशन देता हूँ आपको दूसरे 12-15 लाख मुझे दे रहे हैं आप 7 लाख दे दीजेए अब ब्या करने आये हैं या सौदा करने आये हैं यह बात आजित सुनेगा तो क्या कहेगा कुछ नहीं कहेगा उसकी नजर में बाप कास्थान इंग्लेंड से ब्यूंचा है वो वही करेगा जो मैं चाहूंगा लेकिन भाई साथ सगय की वक्त तो आपने साथ लाख रुपई के मांग नहीं की थी क्यों करता उस वक्त तो आप लोग करोणपती थे दामाद को 15 लाख तो दे ही देते ना अब चली साथ लाख दे दीजे पिटियाओ को ब्याहने के लिए कुछ तो बचा के रखा होगा हां सिर्फ नेक नामी बचा पाया हूं सिना साथ और उसको बचाने के लिए सब कुछ गवान अपड़ा लेकिन वाब नूर हीरे तो आप ही के पास है ना कि क्या कहते हैं आप वो तो चूरी हो गए लोग तो कहते हैं कि उन् अब हद से गुजर रहे हैं, अपने बनते हैं और मेरे ही क्यारक्टर पर शक्तरते हैं याँ भड़किये मत, साब सुन लिजे, अगर मेरे घर लड़की ब्याहनी है तो साथ लाख भी देने पड़ेंगे, वरना समझ जाई कि सगाई टूट गई अरे नहीं देनी है तुम जैसे नीच को बेटी, ऐसा मत कहो जी, भाई साब सगाई मत तोड़िये, चार लोग जान चुके हैं कि हमारी बेटी आपके घर की बहु बनीगी, हमारे दिन पलगते ही हम आपको साथ लाख रुपे भी दे देंगे, मैं हाथ चोड़ती हू, सगाई म मत करो इनकी मिन्नते हैं, ऐसे लालची की बहु होने से बेतर है कि सुजाता उमर भर कुवारी बैठी रहे है, जा तोड़ दो सगाई, चले जाओ, get out, get out बाबुजी, बाबुजी, ऑको अंके खोले बाबुजी, ऑके खोले ना, बाबुजी रहम कर परवर्दिकार, इनकी जान बखश दे दो चहां के मालिव डॉक्टर साब कैसी तब्यत है जी आप मेरी बात तो सुन सकते हैं ना डॉक्टर साब ये बोलती क्यों नहीं किसी जबरदस टेंशन या परिशानी की वज़े से सारे बदन पर फालिज किरा है तोडल परलिसिस मेरे बाबुची को बचा लीजे रॉक्टर साब इने किसी तरह भी बचा लीजे मौत और जिन्दगी भगवान के हाथ में है मेरे भाई मैं सिर्फ कोशिश कर सकता हूँ मेरे स्वाग को बचा ली बचा ली रोक्यो रही है सुनाता मेरे कारेट बाबुजी की ये दशा हुई है सगाय तूटने के बाद आप में और जीना नहीं जाती भाईया क्या पागलों जैसी बात करते ही सुझा था अच्छे लगों की कमी है क्या तेरे लिए अरे एक से पड़े हैं यहां यह तो अच्छा हो के सेना जैसे आदमी की बहु बनने से तू बच गया है मैं किसी और की बहु नहीं बन सकती भाईया क्यों क्यों है क्यों है क्यों है मेरी तब देखो क्या बात है सुझाता या तूर अजीद कि अग्यों हुआ मैं कहीज और शादी करने की नहीं भाईया मुझे माफ कर दू भाईया जिखुत घुथ चुप thou गैदा यह तु पेकर मत क고 तेरा तैट जीछ दिशrocket होगा उनके पिताजीतो शुस्जल तो साथ लाग रुपए मांगते हैं, करूंगा कुछ, भले मुझे आपने आपको बेचना पड़े, लेकिन तेरा ब्याद तो अजीद से ही होगा, पाबुजी की जो हालत है ना, परिशानी की कोई भी बात उन तक नहीं पहुशने चाहिए, मां को भी मत बताना, वो भी बहुत दुखी है, तू फिकर मत करें, फिकर मत करें, नमस्कार मैडम, आओ, आओ, बेटी, बेठो, कहो, कैसे आना हुआ, जी वो, बोलो, मैडम, आपने उजन कहा था के नैना जी के अगर कोई अच्छा मुनासिब लड़का मिल जाए, तो आप 15-20 लाग रुपे की मदद कर सकती है, हाँ, जरूर करूँगी, बशर्टे की लड़का पढ़ा लिखा और नेख हो, मिला कोई, जी, मेरा ख्याल है, शायद आपको अच्छा लगे, तुम्हे पसंद है, तो अच्छा ही होगा, कौन है वो लड़का, हाँ भई, बताओ, मैं मैडम, तुम, ये तो बहुत खुश्ची की बात है बिजे, चलो, मुझे ले चलो पने पिताजी के पास, मैं खुद उन से उनका बेटा मागूंगी, अपनी बेटी के लिए, नहीं मैडम, मेरे बाबुजी को इस बात की खबर तक नहीं होने चाहिए, मगर क्यों नहीं, बाबुजी पर फालेज कि रहा है मैडम, हाल ठीक नहीं है, उन्हें किसी तरह का शौक देना जिन्दगी के लिए खतर नाक हो सकता ह अगर मेरी नेतरहीन बच्ची उनकी जिन्दगी के लिए खतरा है तो फिर कोई आखो वाली बहु धूंड़ो उनके लिए मेरे बाबुजी को गलत में समझी है मैडम, नेतरहीन लोगों से उने बड़ी हमधर्ती है लेकिन वो ये कभी गवारा नहीं करेंगे कि मैं आपकी बेटी से ब्या करके रुपिया वसूल करूँ क्या सिर्फ रुपियों के लिए तुम मेरी बेटी से शादी करना चाते हो दौलत के लिए अपने आपको बेचने आया हो हाँ मैडम, खुद को बेचने आया हो, मगर दौलत के लिए नहीं, बेहन के लिए बहन के लिए जी अच्छे दिनों में बाबू जी ने उसकी सगाई कर दी दी कहीं अब लड़के का बाप साथ लाक माँग रहा है वो ही मेरी बिकने की क्लिमत मैडम पंदर भीस लाक नहीं सिर्फ साथ लाक बहन के सुख के लिए अपने आपको बेच रहा हूं बना लड़के का बाप सगाई थोड़ देखा मैडम क्या तुमारी बहन इस घड़ी आदमी की बहु बनना चाहती है लड़का बहुत पसंद है उसे सगाई तुट गई तो वो वो अपनी जान पर खेल जाएगी मैडम ये बात में बाबू जी को बता नहीं सकता जब तक वो ठीक नहीं हो जाए हर सब में से बचाना होगा उन्हें भगवान तुम जैसा नेक बेटा और भाई सब को दे तुम्हें जितनी रखम चाहिए मैं दूँगी अगले महिने मैं तुम दोनों की शादी कर दूँगी अगले महिने नहीं मैडम कुछी दिनों में ताकि उसके बाद में जल से जल अपनी बेहन का विया कर सको लेकर मुझे शादी के लिए इतनी सारी तयारिये करनी है उसके लिए वक्त चाहिए कुछ खास लोगों को बुलाकर कोट में शादी कर दीजे मैडम कोट में जेल मेरी इतलोती बेटी है विजे उसके शादी के लिए बड़े अर्मान है मेरे मैं आपके सामझे हाथ जोड़ता हूं मैडम मेरी बात मान लीजी अच्छा जैसा तुम कहूं तुम जैसा होनहार दामात पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ेगा बाबुजी नर्स कैसी लगी आपको अच्छी है ना मुबारक हो बहु सर्टिफिकेट मिल गया तुम्हें अब बाबुजी को हमारी सेवा थोड़ी पसंद आईगी मां सिर्फ बहु की सेवा चाहिए इने यह क्या बहु बहु लगा रखा है अभी तो ब्या भी नहीं और त आज नहीं तो कल कल किसने देखा है मां आदमी सोचता कुछ है होता है कुछ और फिर प्या तो संजोग का खेले मां लेकिन बेटे तुम्हारे प्या में अर्चन किस बात की यह राजी तुम राजी हम दोनों राजी नसीब भी राजी हो तब न नसीब संजोग आज यी कैसी बाते कर रहे हो आपनी समझेंगी राता जी कल तक तो राधा थी तुम्हारे लिए आज क्या हो गया तुम्हें आज मैं अपने आने वाले कल की तैयारी कर रहा हूं राता जी मा इनसे अब ब्या करना मुंकिन नहीं मिले लिए मगर क्यों आखिर हुआ क्या मा मुझे बाबुजी का इलाज कराना है इस घर का खर्चा भी चलाना है एक और मेंबर इस घर में आ जा है मैं उसका बोज नहीं उठा सकता मा देख अपने बाबुजी की हालत तेरी बात सुनकर इन पर क्या बीत रही है कुछ देर पहले ये कितने खुश थे राधा क्याने से अरे मुरक इनका आधा इलाज तो राधा है इसे जल्दी से भी आकर घर लिया जवान बेटी घर में बैठी है और आप लोगों को भव लान की सोचो मां ये ठीक कहते हैं माजी पहले आप मेटी की सोचिए बाब जी अब सारी अर्चने दूर हो चुकी है वो सेना साब आज कलकता लोट रहे थे तो अचानक मुझे एरपोर्ट में मिल गए तो मैंने उन्हें बताया कि आपको प्रालेस्स हो गया है तो वो अपनी उस करने को तयार हैं सेनास आपको माफ कर देजिए इस शादी की इजाज़त दे देजिए बाबुजी हम सबकी यही इच्छा है सुजादा की भी सिनास अब माग गया है पच्टावा भी जाहर किया है अब हमारा आले रहना ठीक नहीं होगा बाबुजी आपसे बिंती है शादी कलिए हां के देजिए बाबुजी रात काफी हो चुकी है आई मैंको गर जोगते था किस सोच में डूबे हो समझ में नहीं आ रहा कैसे बताओ आपको राधा जी छोड़ो ये जीवी राधा कहने लगे थे राधा ही कहते रहो लेकिन तुम यही कहना चाते हो न कि पहले बाबुजी पूरी तरह से अच्छे हो जाए फिर शादी करोगे मैं तब तक इंतजार कर है और वो बात बताना बहुत ज़रूरी हो गया ज़रूरी बात और सड़क पर रहीम चाचा आप और आटो पर हाँ और नहीं तो क्या सारे कुनबे का बोज अकेले विजय बबुवाई उठाएंगे क्या हमने भी ट्राविर शीख ली चलो बैठो दोनों को सेर करवाला है अ अच्छा विजय कल मिलेंगे देखें आये शर्दादेवी चलो उसे आले ने दो ममी मेरी बड़ी आर्जु है कि वो मेरे शादी में ज़रूर शामिल हो अच्छा कौन है ये वो नैनकी खास सहली बहनों जैसा प्यार है दोनों में जड़े अब तक आई क्यों नहीं भरी मैंने सोचा बहले कोट मेरे जो लेकिन दुल है राज्या चोग गई न विजय को देखकर तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा कि तुम्हारी ओफिस का साथी तुम्हारी सहली का जुवन साथी बनेगा आओ विजय आप अपना अंग उठा यहां लगाई राधा यह सुहाग माला विजय को देदू विजय राधा का और मान है कि इसकी आखों के सामने तुम यह सुहाग माला नेना के गले में डालो अब आप हमारी कारवाई पूरी किजिए मिस्टर विजय रजिस्टर पर आपके दस्तखत अब तक बाकी हैं राधा वो कैसे लग रहे हैं बोलना मैं उन्हें तेरी आंखों से देखना चाते हो वो तुछे पसंद है ना हाँ तब तो मैं बहुत खुश हूँ मुझे यसा ही वर चाहिए था जो मेरी जान से जादा प्यारे सही लुक भी भाई तो खुशे ना बहुत आजो खुशी से दिल भराया नैना कभी सोचा भी न था कि ऐसी खुशी मिलेगी बहुत खुश हूँ मैं तर कहूँ क्या किसी से कि आखे चलकने लगी ऐ खुशी से खुशी का है मापा मगर क्या करूँ मैं नहीं अज कोई खुशी का कराना मेरे आसों सीक लो मुस्कुराना खुशी का है मापा मगर क्या करूँ मैं नहीं अज कोई खुशी का कराना मेरे आसों सीक मुस्कुराना मेरे आसों सीक मुस्कुराना है दे मुश्किलों सी परिशन कितना है दे मुश्किलों सी करे शम कितना निभाहे बदला है आसान कितना मेरे आसों सीक मुस्कुराना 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 इतनो मुष्कुराना नहीं गीप लग, दुआए ही स्थोरी नहीं गीप लग, दुआए ही थोरी सलामत रहे, सलामत रहे आप दोनों के जोड़ी नहीं कोई मेरी खुशी का ठिदाना मेरे रासों से किदा मुस्कुराना मेरे रासों से किरूँ मुस्कुराना खुशी का हमा का मगर क्या करूँ मैं खुशी का हमा का मगर क्या करूँ मैं नहीं आज सोई खुशी का करोना मेरी आसो सितनो मुस्कुराना मेरी आसो सितनो मुस्कुराना रहें चाचा अपने नसीब से ऐसी उम्मिद नहीं थी मुझे कि मेरे अपने बेहन की शादी की ख़बर मुझे गैरों से मिले मुझे मुझे ख़बर क्यों नहीं दी गई रहें चाचा हाँ ख़बर देने कहां जाते बेटे अपने घराने के दुश्मन उस धरंदास के यहां आज कल वहीं दैते हो ना बेटे रहें चाचा मैं करेगा विवा का शुब महुरत बीता जा रहा है कन्यादान कौन करेगा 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 बाबुजी का फालिच में है फालिच में कपसे कई दिनों से काई बाबुजी किस अच्पता लो घर में है हाँ बेटे डॉक्टर ने कहा है कि उन्हें हर परिशानी और गुस्टे से दूर रखा जाए तुला दुलन को आशिरवात तीचे जी आप बेटी की चिंता बिलकुर मत कीजिए बाबुजी मैं आपसे वादा करता हूँ इसे इतना सुक दूँगा कि ये जिन्दगी भर आप लोगों की कमी महसूस नहीं करेगी बाबुजी इस हालत में छोड़कर जाने को जी नहीं करता जी नहीं करता बाबुजी बाबुजी ठीक होकर बहुत जल्ड कलकत्ते में तेरा सुक देखने आएंगे ये ना चलो बीटी चलो बाबुजी बाबुजी मत रो बीटी यही औरत का नसीब है एक प्यार भरा घर छोड़के नया घराना बसाना पड़ता है आओ चलो चलो रहीम जाजा इसे ती जा बेटे जाओ खुशना हो सुजदा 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 रहीम 16 यहीं 16 हुआ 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 है माँ मैं ये पैसे सुजदा के शादी के लिए लाया था माँ बाबुजी की इलाज के तु चिंता मत करना माँ मैं हुआ ना मैं इलाज करा हुआ ये पैसे तु इस हराम की कमाहे से बाबुजी का इलाज कराएगा ले जाए रुपै और पढ़ा रहे उस धरमदास के चन्नों में आव यहां बेट जाओ रात के नो बच चुके हैं हमें चलू वो तुम जानो मेरे लिए तु दिन और रात एक समान है तुम पास हो तु चला दूर हो तु अंतेरा सुबह होते ही आ जाओंगा न आप जाने रो रोज चले जते हो आज रात यहार आ जाओ न प्लीज नैना मेरी मजबूरी को समझो न बाबुजी के हाला तो तुम चानती हो वो मेरी रात इखा करते हैं उनकी देखवाल के लिए मुझे रात को घर लोटना ही पड़ता है तो फिर मुझे वहां क्यों नहीं लेचलते बड़ा आर्मान है कि ससुर जी की चरंचो सको मैं अब तक उन्हें बतानी पाया है कि मैंने तुम से शादी कर लिया है उनकी हालत वैसे ही नाजुक है थोड़ी सी समझ जाए तुम्हें सब कुछ बता दूँगा फिर मैं तुम्हाई सद्राब भी गुजार सकूँगा जाने कब जाकेंगे मेरे नसिप मुझे जाने तो जाने की कुण्ये डिना सुनो क्या बात है पत्ने से विद्धा लेने का तरीका यही होता है क्या तो फेल कौनसा तरीका हाँ ठीक ही तो है तुम्हें भी होटों से काम लिया गुटनेट कहें कहें गुटनेट रादा जी आपके लिए फोन है किसका? मैडम के बंगले से आया है हलो, राधा तुम्हें इतना बदल क्यों गई हो? नहीं तो नैना कहां बदली? तो मेरे घर आना क्यों छोड़ दिया है? मेरी शादी के रेसप्ष में आई थी उसके बाद ना तुम्हें छो सकी ना तुम्हारी आवास सुनी चुपके हो बताओ ना क्या कुसूर की है मैंने जो तुम मुझसे दूर रहने लगे हो आजकल मेरे सिर्फ काम बहुत है तुम बहाने मत बनाओ फॉरण आ जाओ फुरसत मिलते ही आ जाओंगी नैना नहीं तुम्हें अभी आना होगा मेरे मेरे तब यह ठीक नहीं है तुम बीमार है तब तो मैं फॉरण आती हूँ तुम आगे रहा था अरे कैसे जान गई तू हावा के जोंके नहीं तेरी महग पहुंचा दी जूटी कहीं की फोन पे डरा दिया कि बीमार है तू तो यहां भली चंगी बैठी है फिर क्यों बुलाया मुझे और किसको बुलाओं तेरे सिवा है कौन जिसके साथ अपने दुख तर बाढ़ सको अब तो तेरे पती भी है यही तो दुख है पती होके भी वो मुझे पती नहीं समझते तेरे साथ उनका बरताफ ठीक नहीं है, क्या? जड़कते हैं तुझे नाराज होते हैं काश के छिड़कते हैं कभी नाराज होते मुझे हुकम होती तो इसमें भी अपना पन है उनका बरताफ इतना नमर है जैसे के मैं मैं पराई हूँ इतना शान थे कि उसमें प्यार के आज तक नहीं क्या तू और विजय अब तक आ रहा था मैं वह भागन हो जो सुहागन तो बन गें लेकिन सुहागराद कि अब देख नैसीब नहीं हुई मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तुम इतने घटिया आदमी निकलोगे एक अंधी लड़की की बेबसी का फाइदा उठाओगे तुमने नैना के लिए नहीं उसकी दॉलत के लिए उससे शादी की है नहीं रादा, मैं दॉलत का लो भी नहीं, मैंने शद्दा देवी से उतने ही रुपे लिए, जितने मेरी बहन के हाथ पीले करने के लिए ज़रूरी थे, उसके ससूर साथ लाग मांग रहे थे उस दिन तो तुम बाबुजी से कह रहे थे कि उन्हें रुपे नहीं चाहिए बेहन की जिन्दगी तो बचा ली, लेकिन नैना की जिन्दगी, अब उसका क्या होगा पती का फर्स पूरा करूंगा मैं ओरत के गले में मंगल सूत्र डाल देने से, वो फर्स पूरा नहीं होता विजय, पत्नी के अर्मान तभी पूरे होते हैं, जब पती की बाहें उसके गले का हार बने, पती का प्यार मिले उसे मैं उसे प्यार भी देना चाहता हो राता, लेकिन क्या करूं, दिल से मजबूर हूं मैं, पहला प्यार भुलायनी भूलता मुझसे क्या तुम अब तक, नहीं विजय, ये गलत है, अब मेरा ख्याल दिल में लाना भी तुमारे लिए पाप है ये ऐसा पाप है जिस पर इंसान का कोई जोर नहीं, क्या तुम बोला सक्यों मुझे? नैना की दुख का कारण मुझे मत बनाव विजय, मैं उसके लिए अपनी जान भी दे सकती हूं उसमें दिल्चस्पी तो लो, वो मुसे बहुत बहुत बेहतर लड़की है, उसे सुख दोगे, तो इतना सुख पाऊगे कि, कि जीवन स्वर्ख बन जाएगा तुमारे लिए अब तो यही एक रास्ता है, सुख देकर सुखी होना सीख लू मैं, समझा लूँगा अपने दिल को, लेकिन तब तक नैना को सबर करना पड़ेगा इलाइज जी की शाधी, हुई मेरी बरबादी कौन? आप लोग फिर आगे, आप किस लिए? काटने के लिए नहीं, ऐसा घजम मत कीजिएगा, अभी तो मेरे हाथ भी पीले नहीं हुए लंगोट धारी कुँ आ रहा यूँवख और कुआ रहा ही मरेगा साले रहे हमारे साथ दोगला पन किया तूने, फिर से ख़बर छापी? नहीं, मैरे नहीं छापी विश्वास कीजिए उस्तरा निरेश, उसे छापने का दोशी मैं नहीं हूँ तो फिर कौन है? राधा, आप जैसे साथूजन इस संसार में क्या महामकारे कर रहे हैं, वो सबकी रिपोर्ट लाती है, राधा भेन रोको चलो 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 जाल नीचे, जाल उतर क्या नीचे ले चलो इसे उपर आई सथे जावा किनी कसी हुई जवानी है कि सर से पाउं तक हतोड़ा ही हतोड़ा मैंने तुझ से कहा था ना कि अगर तुने हमारे खिलाफ लिखना बन नहीं किया तो मेरे मुझे टंडे तुझे उठा कर ले जाएंगे और फिर उसके बाद बारी बारी नहीं हतोड़ा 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 नहीं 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 तो यतीम बच्चों के नजास बाप तुम हो जाए हतोड़ा हतोड़ा नी तुमकोडा है मकोड़ा आप जाए रादा जी, माने बढ़ लुगान कुटो से आप जाए, जाए रवी ने, रवी ने तुमको बचा है, यही तो ताजुप की बात है, रवी भी धरमदास का आदमी है, मगर मेरी खातिर उसने अपने ही आदमियों से मार पीट की उसका खून पुकार उठा होगा वो तो अभी भी यह समझता कि तुम उसके भाय की, वो तुम्हारी बेश्टी कैसे देख सकता था वैसे एक तरह से अच्छा ही हुआ कि वो लोग मुझे उठा के ले गए, अब पता चल गया है कि डोंगरी पर उनका एक और अड़ा भी है, अब ये पता करना है कि वहाँ क्या कारोबार चलता है, मैं पता करूँगा, अब तुम्हें वहाँ जाने की ज़रूत नहीं है, अब दिया तो वह धरमदास के सामने मेरी पॉल खोल देगा, अंधेरा बढ़ जाए, तो उसकी लाश को भाग पहंग देना है, अब रफी दुम्हें, वहाँ अषिए, अब भाइए, भजए अपेbor कर दोने ह्मझे हा उने जए है करना है, अबाए ind scrape कर दक्शूot성!". क्थंपने ह। तुम्हे तूश्या कर आता है! रभी बढ़ चुका, चला उसकी खड़िया खड़ी करने के लिया रभी, रभी रभी, रभी, रभी आज मेर उसकी खड़िया खड़ी कर दूला कर दो लोगा बभी, रभी, रभी रभी, रभी, रहा। झाहा । पढ़ा हुआ जढ़ा लुड़ शेका घरिए काग अगे अबला उड़? जूरो सलेगो जाख बालो अब एकार पारे! पिस दो भराएव, पिए्ट! भगवान करे, तुम्हें बहुत जल्द होश आ जाए, तब तक शायद दर्वाजा भी खुल चुका होगा, फॉरम भाग ले मेरे भाई, तेरा, पिछा भाईया, मा, मा, भाईया कहा है मा, आज इतने तिनों बात भाईया की याद कैसे आ गई, अब बताओ भी कहा है भाईया, रोज जानी कहा रहता है, रात को देर से लोटता है, मगर आज तो भाईया, कहा है वो, तु कुछ जानता है, बोलना, कहा है विजे, कुछ गुंड़े म मुझे बचाने के लिए विजा भी आभी वहाँ पहुचा और तो तेरे साथ क्यों नहीं लोटा वह क्या हो गया उसे तेरे बुरे कर्मों की आज तेरे भाई तक भी पहुचने लगे मुझे समझने के कोशिश करो मा मुझे समझने के कोशिश करो मा मुझे समझने के कोशिश करो मा सब मुझे गलत समझते हैं रवी भाईया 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 तुम आगा है शुकरे तुम भी बहाँ से बचने कला है यह ले तरह कोट अरे यह खुन कैसा मामूल इसा खाऊ है अंधेरे में बचारे का निशाना चुक गया कोली बदन से छुके निकल गई अजा मेरे भाई मेरे लिए तुम अपनी जाद देने ते भाईया अब तो धरमदास का साथ छोड़े मेरे भाईया भाईया अब वक्त आ गया है कि मैं तुम्हें सब कुछ बता दू क्या बक्ते हो बंग पिया हो क्या अब ये शोचा भी कैसे कि मैं अपनी बेटी तुम जैसे चलू आदमी के पल्ले बांद दूगा क्यूव नहीं बांद सकते उस बेटी के मा को भी तो तुम जैसे मा चलू के पल्ले बांदे गया था अरे उसकी मा के बाद से जाले में गलती होगी थी लेकिन मैं यगलती हर्गस नहीं करने वाला मैं अपनी बेटी की शादी एक पड़े लेखे शरीफ लड़के के साथ करूँगा शरीफ लड़का ढूंडोगे तो उसे भी तो लुच्चा बनाना पड़ेगा ना तुम्हारा काला धंदा चलाने के लिए उसको भी तो लुच्चा मौजूद है तुम्हारा जामने तुम जैसे पापी ससुर को मुझसे ज्यादा कॉलिफाई दामाद में मिलेगा इस शहर में ससुर जी चुप बखुआ करो अर्स कर रहा हूं मैं कोई आ रहा है तुम मुझे जिन्दा देखकर बड़ी हैरत हो रही होगी न तुमको जिन्दा देखकर हा सेट जी कलिनों ने अपने गुंडों के साथ मिलकर मेरी जान देने की कोशिश की और यह वही गुंडे थे जिनने आप पर और आपकी बेटी पर हमला किया था और उनका सरदार आप के सामने खड़ा यह जूट बख रहा है सेट जन गुंडों ने तुम पर हमला किया था वो मेरे आदमें नहीं थे सेट उस दिन तुमारे गाड़ी नहीं रोकिती गुंडों ने मैं नहीं लाला उनके साथ अरे वो सब एक चक्माना सेट जी आपकी आखों में धूल जोकर आ उजाल आखबार में जहर उगलती है मैंने अपने आदमों के जहरी उसे टुआ लिया लेकन एल्मों के पहुंच गया उस फुल जड़ी को बचाने उस लड़की को मैं पूना से जानता हूं सेट जी क्या तुम यह जी जानता है कि वो हमारी दूश्मन है बिलकुल नहीं जा जानता था यह उजाल आखबार का जासूस है से उजाल आखबार से मेरा कोई तालुक नहीं सिड जी यह जुटा इलजाम लगा रहा है मुझ पर क्योंकि मैं ने इसकी पोल खोल दी आरे जा तुका मेरी पोल खोले जा जा तुछको को प्रवेश कर सकता हूं दुरलब जी कौन है यह जोकर अजाल आखबार का एडिटर है यह नमस्कार अरे साब क्या मौके पर आये आप बताएए आप पी बताएए सिर्जी को मैं बला अजाल आखबार का अदमी हूं क्या आदमी तो आप हैं लेकिन उजाला के नहीं वैसे आपका शुब नाम जी मुझ आओ यह स आप इस उमर में कारोबार संभाला नहीं जाता वो उजाला प्रकाशन बेच कर रिटायर होना चाहती हैं अगर आप खरीदना चाहें तो मैं सौदा सस्ते में पटा सकता हूं जरूर खरीदी है सेट जी फिर आपके खिलाफ उस अकवार में कुछ नहीं चपेगा आजी हम अखवार वाले चाहें तो क्या नहीं कर सकते हैं आप तो जानते हैं आपकी हराम की कमाई को हम हलाल की कमाई साबित कर देंगे आपके जुए खानें को मंदिर बना देंगे और दोनों धुरंदणों को कर देंगे मतलब धर्मात में साबित कर देंगे और क्या ए खास लेट में नहाए वो चुछ उंदर काई तू हम दोनों का मजाग तो नहीं उड़ा रहा है नाए नाए कैसी बातें कर रहे हैं उस्ता नरेश मैं आपका मजाग उडाऊं तो आप मेरी गरदन उड़ा देना। सेड़ी, मेरी बात का विश्वास कीजिए, इस सौधे से आपको बहुत लाब होगा। ठीक है, ठीक है, शर्दा देवी से बातचीत करो। फर्सों उनके बंगले पर उजाला प्रकाशन का रजट जैनती समारो है। नमस्कार। मैडम, आप है श्रद्धा देवी, ये है सेज धरमदार जी। नमस्कार। और ये है दुरलब जी। इंगलिश में Mr. Difficult। ये पार्टी आप ही लोगों के लिए दी गई है। तेंक यू, तेंक यू इंदीड। अरे, प्रेंबाबू आ गए। ये पंगा क्यों दिया गया है। ये पार्टी खतम होने से पहले आप दोनों जान जाएंगे, थोड़ा धीरज रखिए। आप मेरे घर पदारी प्रेंबाबू, मुझे तनी खुशी है कि मैं बयान नहीं कर सकते। ये शद्धा देवी जी है, हमारे ओजाला पब्लिकेशन की मालकिन। अब आपकी तबियत कैसी है विजे। पहले से बहतर है। भगवान करे जिस मकसद से आपने ये पार्टी दी है, आज वो चमतकार भी हो जाए। लीजिए। जोश नाई। विस्की बोल विस्की। ये कैसी ठंडी पार्टी है। मैं तो सोच रहा था कि हतोड़ा होगी हतोड़ा। आजी हतोड़े भी पढ़ेंगे थोड़ा पार्टी को आगे चलने दीजिए। पार्टी में जाने से पहले। इसे पहन दो। धरमदास सेट। वो अंदी के साथ वो लॉंडिया देख। ये वही है जिसने उजाला अखवार में हमारे खिलाफ जहर उगला था। लटवर जी ये क्या माच रहा है। पार्टी हमारे लिए गई है। और हमारे दुश्मिनों को यहां बला गया है। अरे तो चिंता किस बात की सेट जी। आपका रक्षक भी तो फान पड़ा इस पार्टी में। आपकी सुपुत्री के साथ लगता डैडी। लेली। ये ये हार्ट तुमारे हाथ कैसी लगा। सौभाग ये से डैडी। लेली। मगर क्यों डैडी। इसके गले में कोई चोरी का हार तो है नी। इस सीटी क्यों गुल है। आज इस पार्टी में कुछ चीज़े अपंग लोगों की मदद के लिए नीलाम की जाएंगी। मैं अपनी तरफ से चंद जेवरात पेश कर रही हूं। इस नीलाम से जो रखम डबा होगी वो अपंग चैरिटबल ट्रस्ट को भीट कर दी जाएगी। आप सब सभी दरख्वास्त हैं कि आप दिल खोल कर इस नेक काम में अपना से होग दें। क्यों मैंम साब क्या खयाल है। दे दे सही हो कर दे यह हार नीलाम। करना चाहो तो कर दो, तुम हो मालिक। क्या भक्तियो, मालिक मैं हूँ जीजी है। अब मैं हूँ सेड़ जी, वो उस दिल आपने पटाने का परमिट दिया था। तुम अपनी जबान बंत रखो समझे। हार दो, हार दो मैं कहता हूँ एक तो बगार पूचियो विहार पहन का चलियाई। और उपर से निलाम करना चाहती है। चलो। पर इसमें आपको क्या इतराज हो सकता है डाडी। तुम मेरी लुटिया डपोने पर तयार हो और मैं इतराज मिना करू। इतराज कैसा सेड़ जी। आपने लुटिया, मैं बोलता हूँ नहीं। मैडम, इस यूटि के गले का हार आप आइस लोगों की सेवा में हाजिर है। सबसे पहले इसे निलाम किया जाओ। चिल्लम जैसा मूँ खोल कर क्या देख रहे हो गोंगा बसंद। जाओ, अपनी लॉंडिया को पकड़ कर लाओ। वरना इतना कीमती हार हाथा निकल देगा। भाई साब, यह हार बहुत कीमती है क्या। 10 करोड का है। 10 करोड का है। सावधांग, भाईयो, देवियो, सज्जनो, सावधांग। सोच समझकर, बोली लगाईए, सोच समझकर, पता चलाए कि यह हार 10 करोड रुपए का है। जी, अरे खुद ही देख लो। यह क्या बकवास कर दी तुन्हे हरामजद है। काट कर लग दूँआ। अरे काटने की बाद तो बाद में देखेंगे, अब भी पकड़ के देखा। इंश्क्यूज मी धरमदास जी, वो आब नूर हीरो का हार भी 10 करोड रुपए का था। कहीं वो ही हार आपकी बेटी के गले में तो नहीं। वो हार बला मेरी बटी के गले के कैसे आएगा ये ये तो बहुत ही मामूली सा हार है बहुत ही मामूली सा सिर्फ एक लाक रुपए का है फिर भी भाईयो ये हार इस सुन्दरी के गले तक पहुँचकर करूरों को लगता है इस हार का कारीगर कौन है ये तो सेड धरंदासी जाने लेकिन ये सुंद्री सेड़ जी की कारीगरी है लगाइए लगाइए बोली लगाइए मिरे मतलब इस हार पर बोली लगाइए सुंद्री पर नहीं शुरू हो जाएए इस अधार बाइस अधार बचास अधार बचास अधार एक पचास अधार दो पचास अधार आप यहार कैसे छोड़ दखते हो बापका माल जो है है कोई एक लाग से आगे बढ़ने वाला बोलो भायो सवा लाक इरने है कोई माई कलाल जोसे धरमदार को पचाल सके कोई नहीं पाइच लाग एक पांच लाग धुड़ दो Pty activ时! S%&%&% Babu c Beruf! Adı... Adı, Adı... Hieroga...uciones! erzähltOW I'm Karen Advaction cut!!! You can make an example from prison आदे भाई, लेली ता, लेली ता, मेरे में क्या कुछ दिखा ने दे रहा है, लेली लेली बढ़े तु मेरे का शाजा रभी, मेरा हार को ले गया, मेरा हार अरे, कहां गहा ! सबको तलाशी लो अ've बाहर नी जाएगा यहा से, हार के लिए सबकी टलाशी होगी, कोई बाहर नी जाएगा मेरा हार कहा है खबरा मत तलाशी हो रही है बहुत जल मिल जाएगा हार ताड़ी कहीं नजर नहीं आ रहे है अंधेरे में घर चले गए होगे तुम भी चलो वो मुझे छोड़ कर कभी नहीं जाएंगे जाने की एक वज़ा है आओ मेरे साथ पता करो वो हार मिल गया है की नहीं मिलना है तो मिल जाएगा बाबुजी आपको जबान मिल गई मुझे दो जाहन की दौलत मिल गई बस नैना तुम्हारे सामने विजय के बाबुजी है बाहु तुम इतने दिन हमें कैसे भूल गई बाहु भूली कहा बाबुजी आपके चरण छुने के सोभागी को तर्ज रही थी आशिर्वात दीजे दीजे रहो बेटी बेटे बहुत कुछ बताना है बाबुजी आप घर चली मैं आपको सब बता दूगा नेना मैं बाबुजी को घर छोड़ के आता हूं अच्छा फिर लोटेंगे ना हाँ जरूर लोटेंगा पैथा उफ शुकरा गाइब नहीं हुआ ललिता के घरे में सुरूब नकली हार रहा होगा क्या हो रहा है धरंदाथ तो ये है आपका धरम भगवान की मुर्ती के आड़ में चोरी का माल छुपा रखा है नहीं ये चोरी का माल नहीं है ये मेरे है हाँ तो अभी पता चल जाएगा अरे ललिता अरे ललिता क्या बात है रवी अपने डैडी के हाथो में ये हार देखू अरे ये तो वही हारे जो मेरे गले से चुराया गया था नहीं बेटी वहार नकली था ये असली है जूट मत बोले चट जी आपको कैसे मालूं पढ़ा कि वहार नकली था किस मक्हस Grade से बनवाया था किस मकसद से बनवाए था ने बिटी वो जो हार तेरे गले में था वो नकली था और जो तुम्हारे सामने चोर है वो असली हार का मौजूद है अब तो पुलिस को बुलाना ही पड़ेगा अभी फोन करता है अरे डरना कैसा सेट जी हार तो आपका अपना है ना हाँ तो फिर ड सुली पचला देना चाहिए मगर इस बात का फैसला बाबुजी करेंगे बाबुजी कौन बाबुजी प्रेम बाबु हुनी का बेटा हुम है क्या है यही है बेचे यही है असलिए आपनो घीरे आखिर यह हमें मिली गए है अब हमारे घराने की खोईवी खुश्या भी बाबुजी बस दुख है तो इस बात का के इने पाने की कोशिश में मुझे अपने माता पिता का विश्वास खोना पड़ा रभी हाँ बाबुजी इन हीरों तक पहुचने के लिए मैंने आपसे नाफ फर्मानी की आपके दुश्मनों से जा मिला आपका दिल दुख हाया अरे बेटा माफी तो हमें तुमसे मांगनी चाहिए जो हमने तुम्हें गलत समझा हाँ बेटा हम तु यही समझे थे कि धरमदाज की बेटी के इश्क में तुम इनसे जा मिले हो मैं ललिता से प्यार करता हूँ इस बात से मुझे इंकार नहीं है मगर आप जैसे माता पिता अरे अगर इनका सब्दी बनने का चांच साल से निकल गया तो यह सुरूर मुझे हाथ कड़ी लगवा देगे अच्छा पहले यह बताई है कि उस पार्टी में वो नकली हार आपने नहीं उड़ाया तो फिर किसने उड़ाया अजी उसी अथाड़े के बच्चे दुरलब न हार शायद मेरे लिए लए होंगे आगे तो कुछ बोलो न तुम्हारे लिए राधा ने मुझे अपने हाथों से सजाय है मगर मैंने ये हार खुद पहन लिया अच्छी लग रहे हो न अच्छी सच मच ये क्या हों किया जाती हो खुलके बोलो न किसी लगरे हो में हट दोड़ा हट अज झुड़ हो घुमन गया कि लुड़ हो ऐन्या कि लु युमने कि ले상 त assumption है झुमने खने खनेался लेत כれ, भार खने खनेसे तो झाल अझाल हुआ झाल उन्होले ह Спर छो पनी को भार खने inside याल झाल के लिग टो जिलिए अप हने है आपर, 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 यह क्यो हो, रादा? रादा, आके खोले, रादा, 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 भीर, तुमिको रोग्या, तुम्हे जीनी से कूँगा आया को लो पनख़ बादा खुशमे हो लादा, लादा लादा अको को में लादा चाहो लादा जया हो लादा बजए लादा भ्रूमा सकता लो! भ्रूमाक गराओ! आत geared अ अ impाहत अ ha incurाइへら! व... अ क्रोला.. दोराओ! तेरे हतोड़े को इन हातों से नहीं तोड़ा, तो रभी मेरा नाम नहीं पिलीस्टेशन, पर शादा देवी बोल रही हूँ आणको दो, मारी अ! अटोलाा हहाँ! पड्सके रहола रहाँ! छुँ कर दो जय तरह और ते अओयर कर दो झाल हा कर दो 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 बता कहा है वो हार मुझे नहीं मालूम अभी उस अंदी के कले में था पता कहा चुपाया तुने हार मैंने नहीं चुपाया कर कर दो पत्मारू़! कर दो наст्怎么样, कर दो रझाप और जो थे पत्मुआ लुक्ा वो вы कर दो कि यह तोड़ा यह राम पूरी चाकु देख रही हो जब यह अंदर जाता है तो अंतनिया बाहर निकलाती है कर्देश कर्देश्ट में वेटाए के आज़े हैं तर्चित करने इसक्ता करने पाउं विद्ध के इसक्तिक आजरे भाज़े कि वह क्ते खाएंदेश्टार्ण बढ़ता है बताओ हार का है, बना तो जान से मारतु हुआ, बताओ हार का है सबक्राइब अबएस अबएस अबएस, बताओ हार! घया हारा? बताओ हार दुन हाला? इरभार कर लो इंजा हार अबएस पाली पाली लो बताओ हार तुहें मेंदो養 अब नग जो हो कोई फाया ही altogether कोई नदा नणा नदा मैं य ही हूँ त्सक्राषिर को तुम भी मेरे लमेंदो था मैं जा रही हूँ नदा अब था मेरे लमेंदो आसली गतना पहँ हो मुझे जोर कंजा मेरी बच्चे ने बिल्कुल एकेसी है, तुभ्या पे तुम्हारी बेटी जैसी है, अब ये ले के मेरी जगह, तुभाइ ये भी और और मेरे पते के लिए भी तेरी जगह मेरे जीवन में कौन ले सकेगा? तुझ जैसे बेहन तुझ जैसे बेहन मुझे कहां मिलेगी मेरे लिए तुझे जीना होगा नैना तुझे जीना होगा तेरी आँखों में सदा जीओंगी रथा अपना सुख तुझे सुपकर तेरी नजरों से मैं सदा देखूं क्यों ने अपना हाग दो दला, दला मैं जाने से पहले ये सुहाग माला धादा के गले में चुना चाहती हूँ ये तु क्या कह रही मेरी बच्ची साल में जीते जी अपना सुहाग किसी और को नहीं सोपा करती है इस उमें मेरे आत्मा को शांती मिलेगी मा इस सुहाग माला पर नदा कहिया दिकारें नहीं, नहीं नदा इसे पहना इस सुहाग माला उसे पहना ये, तुम क्या कह रही हूँ नदा मेरे आकरी चापुरी कराओ नहीं सुहाग भक भोट कम है नहीं पान्व नहीं पान्व राथ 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 溜न नहीं जहीं नहीं, वी नहीं नहीं अब कौन सा पैंतरा खेलने वाले आप अंकल जी अरे भई कुद मेरे साथ आपके रवी ने धोबी पचाड़ कहला है कहा कि मैं बाकी का जीवन तीर स्थानों में जाकर जाड़ु लगाँ अंकल स्वर्ग में अगर एडवांस बुकिंग करानी है तो अपने तमाम कर्मों का वही खाता इसी धर्ती पर ठीक करना होगा इसलिए तो बेटा मैं अपने पापों की सारी कमाई को दान करके जा रहा हूँ तीर्थ यात्रा के लिए और अब तो मेरी बेटी भी इस घराने की बहु बन गई है भगवान करे सदा बना रहे ये घराना हरे राब हरी कर्ष्ना सलामत रहे घर ये घराना झाल